अभी तक आप शुतुरमुर्ग के पीछे दौड़ रहे हो, मैंने तो कल मछली की मंदी खिलाई है, उसके पीछे दौड़ो। आगे आने वाले दिन हो सकता है हम हिरन भी खिलाएं। सेठ ने दो रुपए वाला शुतुरमुर्ग दो अरब में लिया हो, आपको क्या प्रॉब्लम है? H B one C test मैंने कराया तीन महीने पहले, उसकी कॉस्ट थी चार हजार पांच सौ। हमने अपनी मशीनों पर उसकी कॉस्ट निकाली, सत्रह रुपए निकली।
सत्रह रुपये।
पहला स्कूल अभी देखते जाइए, अगला स्कूल इससे ऊपर होगा भाई। मैं तो कोशिश करूंगा बच्चा जूते से चले ही नहीं, अंदर आए खुद ब खुद, लिफ्ट लगी हो, बच्चा चलता हुआ जा रहा हो। <laughs> बहुत तबाह अमीरों को कि देखो गरीब का बच्चा कैसे पढ़ रहा है।
आप पर जो जायज़ तनकीद होती है उसको रिसीव करने का कोई मैकेनिज़्म बनाया आपने?
भाई आपने एक रुपए डोनेशन दिया है, आप मुझे गलत करते देखेंगे, आप मेरी इस्लाह कर दो फोन पे। आप social media पे कमेंट्स लिख रहे हो कि इन फकीरों को चिकन बिरयानी खिला रहे हो, अल्लाह तुम्हें गर्क कर दे।
आप बहुत ज़्यादा जज्बाती जो हो जाते हैं ना, <laughs> ऐसा लगता है कि ब्लड ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है आपका।
मैं जज्बाती नहीं हूँ बिल्कुल भी, मैं आपको दोबारा मछली और टिक्के पे ले आऊंगा दो मिनट में। मैं तो आप, मेरा कोई ब्लड प्रेशर हाई नहीं है, मैं सिर्फ हाई कर रहा होता हूँ भाई। लिसानी तास्सुब खत्म हो, लोगों को सेंस आ जाए, मसला अमीरी और गरीबी का है। जिस हालात में डाल दो जिंदगी गुजारने को तैयार है। लाइट बंद कर दो इनकी, इनकी गैस बंद कर दो, ना आवाज़ उठाएंगे, ना शोर करेंगे, ना एहतजाज करेंगे, ना किसी का आगे सवाल करेंगे।
अस्सलाम वालेकुम। Podcast by off the school की आज की एपिसोड में एक बहुत ही ख़ास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में गरीब आदमी की तालीम की बात हो, सेहत का फ़ुक़दान हो, उसको बुनियादी ज़रूरतें ना मिलें, ऐसी सूरत हाल में हम ये देखते हैं कि हमारे जो हुक्मरान हैं, सब सब तो नहीं, ज़ाहिर है बहुत इस्तिस्ना है, लेकिन इसमें बहुत से लोग ऐसे नज़र आते हैं जो शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबा लेते हैं। और आप जानते हैं उर्दू का मुहावरा है कि हक़ाइक़ का इनकार करना, हक़ाइक़ को ना देखना और अपने मर्ज़ी की रियलिटी को एक प्रोड्यूस करने की कोशिश करना। लेकिन फिर इसी माशरे में कुछ ऐसे लोग उठते हैं कि जो अपने क़द से बड़ा काम करते हैं और बहुत सी जहतों में लोगों की मदद करने के लिए बहुत मार्कतुल आरा काम उनके हमें नज़र आते हैं। उनमें से एक zafar abbas साहब हैं। Zafar भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का।
आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया।
आ, मैं थोड़ी सी लिबर्टी लूँगा आपसे बात करते हुए। औन भाई आपके जो छोटे भाई हैं वो मेरे बहुत ही अजीज़ दोस्त हैं और सिर्फ दोस्त नहीं बल्कि बहुत एडमायर करते हैं उनके काम को।
जी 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 बिल्कुल, नहीं नहीं नहीं, बहुत शुक्रिया।
तो बस मैं बात यहीं से शुरू करना चाहूँगा कि जो आजकल शुतुरमुर्ग का मसला बन गया है <laughs> कि हम सब रेत में सर दबाए तो रहते हैं जब गरीब का मसला आता है, लेकिन जब काम की बात आती है तो वो फिर शुतुरमुर्ग जैसी कंट्रोवर्सी सामने आती हैं।
नहीं, कंट्रोवर्सी नहीं है। देखें, सीधी सीधी बात है, एक मखसूस माइंडसेट है जिसको मैं और आप इसलिए चेंज नहीं कर सकते। आप अच्छी तरह जानते हैं इस जिस शहर में मैं और आप बैठे हुए हैं या फ़िरक़े के नाम पे वो कत्ल-आम हुआ है, वो कत्ल आम हुआ है सालों। मतलब कभी हम सुन रहे हैं कि ख़ुदकश जैकेटें फट रही हैं मस्जिदों में, इमाम बारगाहों में, चर्चों में और बाज़ारों में। कभी हम सुन रहे हैं जी एक एक दिन में दो हज़ार दस से दो हज़ार तेरह तक रोज़ाना फ़िरक़े के नाम पे छः लोग और ज़बान के नाम पे आठ लोग मारे जा रहे थे रोज़ाना, चौदह चौदह लोग। तो जहाँ इस किस्म का काम हो चुका हो दिहाइयों, तो उसको चेंज होने में बहुत टाइम लगता है। अब बात यह है कि jdc ने दुनिया की सबसे महंगी लैब लगाई है, मशीन जो पाकिस्तान में ना किसी प्राइवेट अस्पताल के पास वो मशीनें हैं, ना किसी सरकारी अस्पताल के पास हैं। और पूरी दुनिया की तारीख़ में आज तक पहली दफ़ा ऐसा हुआ किसी चौक पे ऐसी मशीनें लगी हैं सोलह अरब रुपए की, आठ आठ अरब रुपए की दो मशीनें। और कहा जा रहा है शहर के जितने लोग हैं, सूबे के जितने लोग अपने खून के टेस्ट ये ढाई सौ अक़साम के नहीं करा सकते, आके करा लें।
तो अब जो साहब भी एक सेठ ने सहरी की है, वो सेठ कह रहा है मुझे अल्लाह ताला ने ऐसा दिया, मैं अपने बच्चों को Shutar Murgh हिरन खिलाता हूँ, तो मुझे मेरा मज़हब बोल रहा है जो अपने लिए पसंद करो वही दूसरों के लिए, जो अपने बच्चों के लिए पसंद करो वही दूसरे के बच्चों के लिए। तो मैं पहली रमज़ान को मुझे खुदा ने मेरी इस्तिताअत दी है कि सहरी का मौका मिल रहा है, तो मैं क्यों लोगों को Shutar Murgh ना खिलाऊँ। लेकिन वो जो माइंड सेट है, वो जो इंतहा पसंद माइंड सेट है, जो भरा हुआ है गंदगी से, मैं और आप उसको चेंज नहीं कर सकते। अभी जो jdc ने दुनिया की सबसे महंगी लैब लगाई उसमें स्विमिंग हो रही है, उसमें अलादीन के झूले लगे हुए हैं, आप उस पर बात कर लीजिए कि यार आप बोलें जी हमने अपनी लाइफ में ही नहीं तसव्वुर किया था कि वो गरीब आदमी जो आठ आठ महीने अपने खून का टेस्ट नहीं करा सकता था, आज जाके एक सेकंड में करा रहा है और फ्री में, और वो भी उन मशीनों पर कि जिस पे तमाम माफिया, जो ये मा, माफिया है ना इंडस्ट्री खामोश है, डरी हुई है कि हम इस मशीन पर उंगली कैसे उठाएं, ये तुमने खुद पहली दफ़ा देखी है, पाकिस्तान में आई कैसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये जो jdc ने गली गली डायलिसिस सेंटर खोल दिए हैं, इसके अंदर क्या है, कोई हमने हॉरर शो लगाए हैं, सिनेमा खोले हुए हैं, इस पर बात कर लें। आए एक मरीज़ पे साढ़े सत्रह हज़ार रुपये लगता है डायलिसिस का, वो मरीज़ हर एक दिन बाद डायलिसिस कराता है जब तक ज़िंदा है, दस साल ज़िंदा रहा साढ़े तीन करोड़ रुपये लगेंगे। इस पर बात कर लें कि jdc तेरा एहसान है, हमने तो तसव्वुर नहीं किया था पाकिस्तान में, हमने गली गली आज तक पाकिस्तान में फ्री डिस्पेंसरी नहीं देखी, तुमने गली गली फ्री डायलिसिस सेंटर खोल दिए। हमने जो ओ लेवल का स्कूल खोला है फ्री इंटरनेशनल, जिसके अंदर swimming pool, gymnasium, Beacon House की प्रिंसिपल, बीकन हाउस के टीचर, क्या कुछ नहीं है। ढाई साल का बच्चा टच लैपटॉप पे पढ़ रहा है, एक रुपया फीस नहीं है, मुस्लिम क्रिश्चियन हिंदू सबके बच्चे पढ़ रहे हैं आके, उस पर बात कर लें। नहीं, जहन चूँकि इंतहा पसंदी से भरा हुआ है, अपने अलावा किसी और को इंसान समझना ही नहीं है, डायरेक्ट मार दो काट दो, तो वो जो अंदर चीज़ें भरी हुई हैं कैसे बाहर निकालें यार। एक सेठ है, वो कह रहा है मुझे अल्लाह ने दिया है, मैं कल एक सेठ ने मछली की मंदी की है, तो जब वो मेरे पास उसने फ़ोन किया Zafar हफ्ते को कितने लोग होंगे, मैंने कहा मैं तो सर पकड़ के बैठा हुआ हूँ कि भाई जो बीस रमज़ान के बाद रश होता था वो तीन और चार रमज़ान को आ गया है, अब हफ्ते की रात है, नहीं मालूम कितना रश होगा, कम से कम हमारे पास कम से कम बाईस तेईस हज़ार लोगों की होनी चाहिए। तो उसने हंसते हुए बोला भाई Zafar पचास हज़ार लोग ही कर ले यार। तो मैंने क्या करें, आप कह रहे Zafar सबसे अच्छी डिश क्या हो सकती है, Shutar Murgh कर। मैंने कहा यार Shutar Murgh मंगवाने में बहुत टाइम लग रहा है, मुल्तान से आते हैं ये वो और सारा चक्कर। तो उन्होंने कहा और क्या, मैंने मछली की मंदी कर लो, उन्होंने कहा डन है, प्रॉन कर लो यार। तो भाई बात ही कि एक शख्स कह रहा है मछली की मंदी करो, मैं उसको बोलूँ no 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 no, आप भूसी टुकड़ा उठाएं, जो सूखी हुई रोटियां हैं माशरे में लाएँ, हम उनको पानी में भिगोएंगे और ये जो मेहमान आए इनको खिला देंगे। बर्दाश्त नहीं है ना। आप खुद सोचो, ये फैमिलीज़ जो यहाँ आ रही हैं ये लोअर मिडिल क्लास फैमिलीज़ हैं यार, क्या ये अपनी फैमिली को ले जाके किसी भी मंदी हाउस में मछली का थाल तीन लोगों खा सकते हैं ख़रीद के? मछली की मंदी तीन लोगों की आएगी आठ नौ हज़ार रुपये की, खा रहे हैं, साथ में वो पाकुला की बोतल मिल रही है, खाया, बोतल पी, गए, चाय पी, शरबत पिया, घर चले गए, दुआएं दे रहे हैं। आप घर में बैठे हैं, आपको तकलीफ़ क्यों हो रही है? तकलीफ़ इस बात की नहीं है कि ये अच्छा क्यों खिला रहा है, तकलीफ़ कोई और मसला है, वो मसला ख़त्म होने में टाइम लगेगा। अब वो आपको एक बहुत अच्छे सहाफ़ी की सूरत में भी नज़र आ सकता है, वो बहुत अच्छे कोई लिखारी की सूरत में भी नज़र आ सकता है। प्रॉब्लम है अंदर अंदर दिल साफ़ होने में बहुत टाइम लगेगा। हम कहाँ खड़े में देखें ना, क्यों कब्रिस्तान भर गए? कभी महाजिर पख्तून पठान वो, वो, वो फसाद हो रहा है, कभी सिंधी महाजिर का सुन रहे हैं, कभी पंजाबी फलां का सुन रहे हैं, कभी शिया सुन्नी सुन रहे हैं, कभी फलां सुन हुआ ना।
क्या नहीं हुआ? कौन सा वाक़या नहीं हुआ? क्या बारह रबी अव्वल के जुलूस में यहाँ ब्लास्ट नहीं हुआ? क्या हो रहा था उस जुलूस में? सिर्फ नात तो पढ़ी जा रही थी। क्या हुआ? दस आशूर के जुलूस में ब्लास्ट नहीं हुआ? क्या हो रहा था वहाँ? क्या आपने कौन सी मस्जिद में नहीं देखा जुम्मे की नमाज में ब्लास्ट, मगरिब की नमाज में ब्लास्ट, ज़ोहर की नमाज में ब्लास्ट, फजर की नमाज में फायरिंग? मस्जिदों में, चांद पर नहीं हो रहा था ये सब कुछ, खला में नहीं हो रहा था।
हम्म।
तो जो कर रहे थे ये सब चीज़ें, कोई ना कोई तो माइंडसेट होगा, तो वो माइंडसेट आज भी है बड़े अच्छे रूप में।
अच्छा, एक दोस्त ने मैं तबसरा ये किया कि शायद हमारे जहन में ये है कि क्योंकि क्लासेस हैं सोसाइटी के अंदर कि एक सर्टेन क्लास तो चूँकि अफोर्ड नहीं करती इस किस्म का खाना तो वो डिज़र्व भी नहीं करती।
देखिए, असल में बात वही वाली भी मैं और ऑन बात कर रहे थे कि हमने जहन ये बना लिया कि जो हमारा बच्चा खाना छोड़ देगा या जिस प्लेट में थूक देगा तो अगर कोई फ़कीर बाहर आए तो उठा के वो उसको दे दो, तो उसके बदले में हमें जन्नत मिल जाएगी। शायद हमारा ये कॉन्सेप्ट है। दीन तो ये बोल रहा है जो अपने लिए पसंद करो, जो अपने बच्चों के लिए पसंद करो, जो अपनी माँ के लिए पसंद करो, जो अपने बाप के लिए पसंद करो। ऐसा कैसे मुमकिन है कि अपने बाप को तो कुर्ता दिला रहे हैं ईद पे नया, और गरीब के बाप को कुर्ता दे रहे हैं इतना बड़ा फटा हुआ कि जाओ इस पर कुछ लगा लेना कपड़ा सिल के। ये तो नहीं बोल रहा दीन। दीन तो कह रहा है जो अपने लिए वो दूसरों के लिए। तो बात यह कि हम तो भाई मोहब्बत का बयानिया लेके बैठे हैं, उस शहर में बैठे हैं जहाँ वो फ़िरका वारियत, वो लिसानी तास्सुब हुआ है कि जिसकी मिसाल शायद दुनिया के किसी दूसरे मुल्क में मिलती भी नहीं है। एक दिहाई लिसानी तास्सुब, एक दिहाई फ़िरका वारियत, फिर एक दिहाई लिसानी तास्सुब, फिर एक दिहाई फ़िरका वारियत। उस शहर में 2010 में जब रोज़ाना चौदह लोग ज़बान और मसलक के नाम पे मर रहे थे, jdc ने इस काम की बुनियाद शुरू की। आओ साथ बैठते हैं, अफ्तारी करते हैं।
jdc के बारे में जो मेरी मालूमात है, आप लोग 89 वेलफेयर प्रोजेक्ट्स इस वक्त गालिबन चला रहे हैं।
हम पैदा होने से लेकर मरने तक के 1089 प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं। अब उसमें आप बोलेंगे किसी मरीज़ को इंजेक्शन देना है, वो एक प्रोजेक्ट है भाई।
हाँ।
वो किसी मरीज़ को कीमोथेरेपी करानी है, वो एक प्रोजेक्ट है भाई। किसी को टीबी का कोर्स करवाना है, वो एक प्रोजेक्ट है भाई। किसी का एड्स का इलाज, मतलब वो जो मरीज़ होते हैं उनको भेजना अस्पताल, दीगर मामला।
हम्म। हम्म।
तो आप पैदा होने से मरने तक जितने प्रोजेक्ट हम सब पे हैं, क्या करें? अगर एक औरत आई हुई है बाहर अपने बच्चे का हाथ पकड़ के, मेरा एक ही बेटा है, नशा कर रहा है, इसका इलाज करा दो, मैं हफ्ते का ये जो खुले में सेंटर इनको तीस हज़ार रुपये नहीं दे सकती।
हम्म।
मैंने छः महीने दाखिल कराया था, घर भी बिक गया मेरा, मैं बेवा थी, मेरा जेवर भी बिक गया, छः महीने बाद लाई हूँ, वैसे ही चोरी कर रहा है घर में, वैसे ही गायब हो जाता है छः छः दिन के लिए।
हम्म।
उस औरत को कौन बताए तेरा बच्चा तूने जहाँ इलाज के लिए जाता उन्होंने सिर्फ नींद की गोलियाँ दी हैं उसको, वो एक लाख बीस हज़ार रुपये तेरे बच्चे के नाम पे कमाते रहे और तेरा बच्चा सोता रहा वहाँ पे, बस ख़त्म।
हम्म।
हमने रिहेबिलिटेशन सिटी के लिए सिंध गवर्नमेंट से जगह मांगी, सिंध गवर्नमेंट ने हमें जगह दी। एक हज़ार नशे के आदी अफराद के लिए हम इतना बड़ा सेंटर तैयार कर रहे थे जिसके अंदर दो दो तो सिनेमा बन रहे थे, यानी पंद्रह पंद्रह मिनट की इस्लाही वीडियोस देखते वो नशे के आदी अफराद कि तुम इस तरफ क्यों गए, चाहे तुम डिप्रेशन में गए, बहन की शादी का लोड था, बेरोज़गारी थी, माँ के इलाज का मसला था, बीवी बच्चों की तंगी, कोई भी मसाइल थे, तुम्हारे लिए ये रास्ता भी था।
हम्म।
अभी तैयारी चल रही थी, जगह हमें मिल गई थी, हमें बकरीद के दूसरे दिन हमारी कुर्बानी बराए मुस्तहिकीन चल रही थी, दो सौ ढाई सौ ऊँट कटते हैं हमारे। हमें फ़ोन आता है जी ट्रकों में भर भर के सामान चोरी होके जा रहा है आपकी इस बिल्डिंग का।
हम वहाँ से भागते हुए पहुँचते हैं, कोरंगी देखते हैं, भाई दरवाजे, खिड़कियाँ, चौखट, पाइप, गैस की लाइनें सब ट्रकों में भर के जा चुका था।
हाँ वो वो वीडियो देखी थी मैंने आपकी याद आया सही से।
एक गवाह मिल गया, उसने बताया भाई इसमें तो सरकारी स्टाफ मुलव्विस है।
हम्म।
फ़ौरन एफ I R कटवाई, वो ट्रक रात में बरामद हुआ। अब वो जो पीछे लोग हैं उस पूरे गेम के, वो हमें वहाँ पे काम ही नहीं करने दे रहे। हम बार बार सरकार से बोले चेक करें आपके कौन से अनासर हैं जो हमें काम नहीं करने दे रहे। अब सिंध government दोबारा आई है, हम इनको दोबारा एक्टिव करेंगे।
हम्म।
देखें उन लोगों को बास पर्स होगी। और मैं चाहता हूँ शहर में जहाँ हर स्कूल तक आइस पहुँच चुकी है, हर कॉलेज तक आइस पहुँच चुकी है, हर यूनिवर्सिटी तक आइस पहुँच चुकी है, ये कितना नुकसान हो रहा है और कैसे इन लोगों को संभालेंगे, इनके इलाज के सेंटर नहीं है। तो एक नहीं, हमें ऐसे हज़ार हज़ार मरीज़ों के पच्चीस सेंटर बनाने पड़ेंगे कम से कम, जो फ्री में लोगों के बच्चों को सही करके उनके घरों में पहुँचाएँ।
अच्छा एक पुराना सा आर्ग्यूमेंट है यकीनन आपने बहुत दफ़ा सुना होगा ये सारे काम तो सरकार के करने के हैं। आप इतना प्रोजेक्ट क्यों बढ़ाए जा रहे हैं और आपको क्या ज़रूरत है कि हर शोबे के अंदर कोई ना कोई काम शुरू कर देते हैं?
देखिए मैं तो एक रज़ाकार हूँ, मैं एक रज़ाकार हूँ।
हम्म।
चले आए, छोटी सी बात करते हैं। सेवन में ब्लास्ट हुआ था, कराची से सेवन कितनी देर का रास्ता है?
हम्म।
साढ़े तीन चार घंटे का रास्ता है।
अच्छा।
आप अगर जाके चेक करें ब्लास्ट वाले टाइम की वीडियो के ब्लास्ट के बाद zafar abbas वहाँ पहुँच के इंसानी आज़ा को जमा करता है। और मैं एक वीडियो में बताता हूँ, ये जिन बॉलों को तुम पाँव से टक्करें मार मार के जा रहे हो, ये बॉलें नहीं हैं, आँखें हैं।
अच्छा
ये एक बच्चे का पाँव है। उस वक्त मेरा बच्चा, अपना जो बच्चा था वो उसकी एज यही थी तीन साल। मैंने पाँव उठा के बोला उस वक्त के वज़ीर आज़म को, मैंने कहा इतना ही बड़ा पाँव मेरे बच्चे का है, एड़ी तक पाँव था। मैंने कहा इनका राइट नहीं था इन बच्चों को ज़िंदा रहते हैं, किसकी जिम्मेदारी थी सिक्योरिटी फराहम करना। अच्छा ये एक अलग टॉपिक है। मैं कराची से चार घंटे सफ़र करके सेवन पहुंच गया और इंसानी आज़ाद जमा करके गठरियों में दे दिया वहाँ के स्टाफ को, अमले को, ये लो भाई ये इंसानों के टुकड़े हैं, उन शहीदों के टुकड़े हैं जो यहाँ पर आए थे, कोई नमाज़ पढ़ रहा होगा, कोई इबादत कर रहा होगा, इन लाश के टुकड़ों की हुर्मत है, कुछ ना कुछ तो हुर्मत है, लो भाई उनके हवाले कर दी मैंने। अगर ये काम किसी और के करने का था तो चार घंटा कम तो नहीं होता,
हम्म।
किसी भी साने के बाद चार घंटा कम तो नहीं था।
बिल्कुल।
जो चप्पलों में लोगों के गोश्त, आंखें, पाँव आ रहे थे, कोई तो उठाता। तो अगर किसी ने नहीं किया तो हमने कर दिया जाके। तो अगर जो काम हुकूमत की तरफ से नहीं हो रहा वो अगर किसी को तो करना है ना, तो हमने कर दिया।
हम्म।
और फिर वही हुआ जब हमने उनको दिया और हम अगले दिन शाम में देखते हैं टीवी पे खबर चल रही है कि वो इंसानी आज़ा जो है फ़लाँ जगह फेंक दिए गए और कौन से जानवर खा रहे हैं। मैंने फिर जो शोर शराबा किया था आप सोच भी नहीं सकते। बात यह है कि जहाँ कहीं कमी नज़र आएगी हम तो सम, हम पैदाइशी रज़ाकार हैं, हम उसमें काम करेंगे।
हम्म।
हमारे लिए बड़ा मुश्किल है कि हमारे पास कोई बेवा अगर आई है मदद मांगने तो हम उससे पूछें, वो कह रही है मैं मुसलमान हूँ, इनफ, ये ले भाई ज़कात से आपकी मदद कर दी। मैं नहीं पूछूंगा उससे, मैं इदारा बंद कर दूंगा, मैं ये नहीं पूछूंगा अपना मसलक बताओ, कभी नहीं पूछूंगा मैं।
अच्छा जो क्या आपने ये लफ्ज़ ज़कात का इस्तेमाल कर ही लिया है social media पे ना बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा होता है आप लोगों के बारे में कि भाई कि ज़कात का इस्तेमाल इनके यहाँ किस तरह से हो रहा है।
हम्म। इनके यहाँ उनके यहाँ नहीं है। मैं सीधी सीधी बात करूंगा, देखें ज़कात का मुझे नहीं बताना है, आप किसी एक छोटे से बच्चे को बुलाएं, उससे पूछ लें ज़कात का इस्तेमाल किस पे होता है, बता देगा आपको मुसलमान पे होता है।
हम्म।
इसमें साइंस क्या है?
इसमें कोई मुश्किल साइंस नहीं है। सीधी मैं किसी बीमार जहन को चेंज नहीं कर सकता। अगर एक फ़लाही इदारा किसी तंजीम के थ्रू मेरे ख़िलाफ़ एक नैरेटिव बिल्ड कर रहा है झूठा, और मेरी बर्दाश्त है, मेरे इदारे की बर्दाश्त है कि हम चुप हैं, हम वाज़े, मुझे सब पता है कि ये जिन साहब ने ये पोस्ट की है, ये जो साहब फ़लाँ पोस्ट कर रहे हैं, इनका ताल्लुक़ किस तंजीम से है, मैं देख रहा हूँ ये फ़लाँ सहाफ़ी जो हैं किसका बयानिया बोल रहे हैं, किससे। भाई हमें तो नज़र आ रहा है ना, एक ही तंजीम है, उसी के लोग हैं ले दे के सारा। आप समझो कराची में डेढ़ लाख एन जी ओज़ हैं यार, डेढ़ लाख एन जी ओज़ हैं।
डेढ़ लाख।
चलें आप बताएं, कोविड में वो कौन सी एन जी ओ थी पाकिस्तान में जिसने चार महीने तक रोज़ाना पैंतीस हज़ार बोरे राशन बांटा? कोई थी?
आपकी एनजीओ थी वो, आपके वो सक्खर में जाके आप तो तिक, तिक्के भी खिला रहे थे लोगों को।
और कोई थी? और कोई थी? किसी और का नाम सुना आपने?
<laughs> जी मतलब अरे अपनी अपनी सतह पे लोग काम कर रहे थे आप।
कोई ऐसा आपने सुना था कोई और? नहीं नहीं नहीं, सतह की बात नहीं कर रहा।
हम्म,
पैंतीस हज़ार बोरे रोज़ आना साढ़े चार महीने तक कोई और कर रहा था? क्या किसी ने हुनैद लाखानी साहब जैसे आदमी की जगह लेकर फ्री कोविड का अस्पताल कोविड आने के पच्चीसवें दिन खोल दिया था, जिसमें ventilator, BiPAP, C pipe, oxygen cylinder, negative pressure plant, और बोला आओ शहर के लोगों, तुमसे प्राइवेट अस्पताल चौदह दिन के बाईस लाख मांग रहे हैं, यहाँ फ्री में अपना मरीज एडमिट कराओ, इलाज कराओ।
हम्म,
किसने खोला? jdc ने। आर्मी एक्सपो सेंटर में फील्ड अस्पताल चला रही थी, सवा दो साल तक खाना नाश्ता रात खाना किसने पहुँचाया मरीजों का? jdc. जब आप इस लेवल पे काम कर रहे होते हैं और आप सबके लिए कर रहे होते हैं, तो जिन लोगों के मकासद हिट हो, देखें किसी ना किसी ने तो फ़िरका वारियत की लाइन चलाई है इस मुल्क में, किसी ने तो दीवारें खड़ी की हैं। भाई मैं तो सीधी बात कर रहा हूँ ना कि अगर मैं मैं आपसे कह रहा हूँ ना, मेरे पास एक बेवा आएगी और बोलेगी मैं मुसलमान हूँ, मेरा शौहर मर गया, पंद्रह दिन हुए, मैं इद्दत में बैठी थी, लेकिन अब घर में भूख इतनी थी मुझे बाहर निकलना पड़ा, ये मेरे बच्चे हैं चार भूखे, तो मैंने क्या कहा, मैं मर तो जाऊँगा, पर मेरे लिए काफ़ी उसने मुसलमान बोल दिया, मैं उससे उसका फ़िरका नहीं पूछूंगा,
हम्म,
कभी नहीं पूछूंगा। मेरे ये अमल ना करने में किसी को क्यों तकलीफ हो रही है? सवाल ये पैदा होता है। मुझे क्यों उकसाया जा रहा है कि नहीं नहीं मखसूस फ़िरके के लिए काम करो, ये करो वो करो, फलां को देखो, उसको देखो, उसको देखो, इसको देखो। नहीं, नो, मैं नहीं पूछूंगा। और अगर मेरे पास कोई गैर मुस्लिम आया, मेरे पास तमाम कंपनीज का फंड है भाई, सी एस आर फंड में उसको दूंगा।
हम्म,
मेरे पास सादात आए, सादात का फंड है। अब मैं चूंकि सबको बराबरी की बुनियाद पे देख रहा हूँ, तकलीफ हो रही है, क्यों हो रही है मुझे नहीं मालूम। आपका चेहरा बहुत अच्छा है, आपने बॉर्डर बहुत अच्छा लगाया हुआ है चेहरे पे, आपने कपड़े बहुत अच्छे पहने हुए, टाई भी लगाई हुई है आपने, कि किसी को शक ना हो कि अंदर आपके क्या है। <laughs> और आप बैठे भी बहुत बड़ी सीट में, लेकिन आपके अंदर फ़िरका परस्ती, आपके अंदर कम नज़री, आपके अंदर तास्सुब, आपके अंदर बर्दाश्त ही नहीं है, तो मैं उसका कोई इलाज नहीं कर सकता। मैं तो आपको यही बोलूँगा, अभी तक आप Shutar Murgh के पीछे दौड़ रहे हो, मैंने तो कल मछली की मंदी खिलाई है, अब उसके पीछे दौड़ो। <laughs> तो आप इधर लग जाओ, आगे आने वाले दिन हो सकता है हम हिरन भी खिलाएं। तो आप आ, हम हम थोड़ी खिला रहे हैं यार, एक तो अल्लाह खिला रहा है और दूसरा अल्लाह किसी सेठ के दिल में डाल रहा है।
हम्म,
सेठ ने दो रुपये वाला Shutar Murgh दो अरब में लिया हो, आपको क्या प्रॉब्लम है? आप उस सेठ के बाप हो, आप ठेकेदार हो इस मुल्क में, आपको तकलीफ क्यों हो रही है?
हम्म,
आपके अंदर बुग़्ज़ है, आप में कीना है, आपके अंदर अदावत है, आपके अंदर बर्दाश्त नहीं है, तो आप सड़िए। चूंकि आप उस सेठ को बोलेंगे तो वो आपको नोटिस भेज देगा, आपको जेल में बंद करा देगा, आपकी सारी चौधराहट साफीगिरी सब निकल जाएगी। तो आपने कहा चलो jdc को ही गंदा करते हैं, तो आप आप अपना काम करें, हम अपना। मैं समझता हूँ हम जो काम कर रहे हैं, लोगों को खाना खिला रहे हैं, इलाही काम है, अल्लाह की तरफ से सपोर्ट है इसके अंदर, हम अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम करें।
जिस तरह आपके सहरी और इफ्तार के मेन्यू बड़ा मुतनव्व होते हैं और नई नई वैरायटीज़ उसमें ऐड होती हैं, तो हर साल रमज़ान से पहले आपके jdc के बारे में जो कंट्रोवर्सीज़ हैं उसका भी एक मेन्यू कार्ड छपता है सोशल मीडिया पे।
हाँ हाँ, अच्छा, अब तक मैंने आपको पूरी डिटेल बता दी कौन लोग होते हैं, और बाकायदा यकीन करें मैं समझता हूँ अपना नुकसान कर रहे हैं, जहन बड़ा करें, दुनिया के तमाम ममालिक तरक्की कर रहे हैं।
<laughs> तो तो आ, हम्म।
आप आज भी देखिए, हम यकीन जानिए, मैं दुबई एयरपोर्ट पे खड़ा था, एक फ़िलिपिनो लड़की बैठी थी उसके ऊपर इमिग्रेशन पे, सबसे हंस हंस के बात कर रही थी, जो पासपोर्ट आता था, हम पाकिस्तान आ रहे थे, कोविड का टाइम चल रहा था, तो सबसे हंस हंस के बात कर रही थी, yes sir, yes sir, yes sir. तो जैसे ही उसने मेरा पासपोर्ट देखा ना, उसकी आंखों में ही खून उतर आया। वो मुझसे कह रही है ये जो कोविड टेस्ट आपने कराया ये सही है? मैंने कहा आपका मुल्क है, आपकी लैब है, आप कह रहे हैं एक कदम उठाओ एक कैमरा है, तो लैब में भी कैमरे होंगे, आप चेक करो।
हम्म
तो मुझे गुस्से में यूँ देख के उसने लैब का पर्चा यूँ देखा, यूँ रख दिया, बोला अच्छा साइड पे बैठ जाओ।
हम्म।
कम से कम डेढ़ घंटे बैठाए, मुझे डर था फ्लाइट ना मिस हो जाए।
दुबई एयरपोर्ट पे पाकिस्तानी पासपोर्ट की वजह से।
हाँ, क्यों यार, देखो यार,
हम्म
किसकी लैब में टेस्ट कराया मैंने? कराची में टेस्ट कराया था, जावेद भाई लैब में कराया था, इसाक भाई लैब में नहीं भाई, आपके यहाँ कराया था, आपकी गवर्नमेंट की लैब में कराया, फिर भी आप मुझ पे वो कह रहे हैं तुम साइड। तो अभी भाई हम कहाँ पहुँच चुके हैं, कब तक इस चीज़ों में उलझे रहोगे कि ये महाजिर, वो पंजाबी, वो सुन्नी, ये शिया, हम कब पाकिस्तानी बनेंगे? खुदा के लिए मैं तो दंग हूँ यार। मैं, आप यकीन करें मेरे साथ गेम देखें किस लेवल पे हुआ। हमने सिंध गवर्नमेंट को लेटर लिखा कि भाई हम जो है इंटरम गवर्नमेंट थी, हमने लेटर लिखा कि भाई हमने ये लैब लगा दी है, हम चाहते हैं यहाँ से कश्मीर तक कोई भी शख्स इसलिए नहीं मर जाए कि उसके पास चालीस हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार नहीं थे खून के टेस्ट कराने के, वो बीमारी डायग्नोज नहीं करा सका, कैंसर पहली स्टेज से पहुँच गया आखिरी पर, वो मर गया।
अल्लाह।
अच्छा, हम अभी हम जिस इलाके में बैठे हुए हैं मार्टन रोड में इस वक्त, अगर किसी मरीज़ को साठ हज़ार रुपये के टेस्ट डॉक्टर लिख दे आज, या पचास हज़ार के लिख दे, चलो नॉर्मल शुगर और हार्ट के टेस्ट लिख दे, क्या वो करा सकता है?
हम्म नहीं।
या तो वो बच्ची का जेवर बेचेगा, या कोई सोने की चेन बेचेगा, या बच्चे की फ़ीस के पैसे, या कोई बी सी वी सी निकली होगी, या किसी से कर्जा लेगा। किसके घर में पैसा है? अगर हमने फ्री खोल दी है और बोला सिंध गवर्नमेंट को हम यहाँ से वहाँ तक खोल देते हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट आप दो, पच्चीस परसेंट हम देंगे। सेवेंटी फाइव परसेंट भी क्या पता है आपको? H B one C test मैंने कराया तीन महीने पहले, उसकी कॉस्ट थी चार हज़ार पाँच सौ।
हम्म।
जब मैंने हमने अपनी मशीनों पर उसकी कॉस्ट निकाली सत्रह रुपये निकली।
सत्रह रुपये?
जब मैंने बड़ी बड़ी लैबों के मालिकान से कंफर्म किया, उन्होंने कहा हाँ यही कॉस्ट आती है। सत्रह रुपये का डबल तुम प्रॉफिट ले लो, सौ गुना, चौंतीस रुपये ले लो, तुम एक हज़ार गुना ले लो, एक सौ सत्तर रुपये ले लो, तुम दस हज़ार गुना प्रॉफिट ले लो, सत्रह सौ रुपये ले लो, तुम बीस हज़ार गुना प्रॉफिट ले लो, चौंतीस सौ रुपये ले लो, तुम तीस हज़ार, पैंतीस पैंतीस हज़ार गुना प्रॉफिट। मैंने गवर्नमेंट से बोला नहीं, आप सत्रह रुपये का आधा आप दे दो या सेवेंटी फाइव परसेंट, कि भाई आठ दस बारह रुपये आप दो, बाकी छः सात रुपये मैं अपने डोनर से देता हूँ, पूरे सिंध में फ्री कर देते हैं टेस्ट।
हम्म।
फिर एक साहब उतरे, बहुत अच्छा चेहरा, लेकिन दिल में वही सब चीज़ें। मैसेज चलवाया गया एक तंजीम के थ्रू कि jdc को 22 अरब रुपए की सिंध government से ग्रांट मिल गई, मिल गई।
ओह,
और इस बात पे कुरान की कस्में खा ली लोगों ने।
तो ये तो आप क़यामत तक टेस्ट कर लेते इतने में तो।
मैंने जब पूछा एक उन्हीं तंजीम के एक साहब से, मैंने कहा आपको शर्म नहीं आई, आपकी गैरत मर गई, आप ये सब हरकतें कर रहे हैं और ये क्या है? कहने लगे नहीं हमने इसको मल्टीप्लाई किया है कि 10 साल 20 साल 50 साल में अमाउंट इतना बन जाएगा। मैंने कहा मुझे एक रुपया भी मिला है, चार आने मिला है? तो हंस के बोल रहे हैं हम अभी से नैरेटिव बिल्ड करेंगे तो काम रुकेगा ना। मैंने क्यों रुकेगा? कहना हमारी तंजीम की पॉलिसी है। अब मैं भी तंजीम का नाम ले लूँ तारे नज़र आ जाएंगे, और मैं एविडेंस के साथ बात करूँगा। मैं उस तंजीम से कनेक्ट तमाम लोगों की ट्वीट और पोस्टें लगा दूंगा और बोलूंगा आओ कुरान उठाओ और साबित करो चार आने मिले, और ये बाईस अरब मांगे किसने, उसकी शक्ल दिखाओ। पाँच साल दस साल तुम पच्चीस साल पचास साल का टोटल करके शो कर रहे हो ना, मैं कह रहा हूँ एक रुपया अगर मिला वो शो कर दो। आओ अपनी नफरत में, अपनी एक फ़िरका परस्ती बोल दें, अपनी अदावत में, अपनी तंग नज़री में आप लोगों को कहीं का नहीं छोड़ोगे, आप लोगों का नुकसान करोगे। हमने तो काम करना है, जब तक जिंदा है काम करेंगे, जिस दिन हम मर जाएंगे हमारी ट्रस्ट है भाई, हमारे बाप का इदारा नहीं, दूसरा बंदा बैठेगा, काम चलता रहेगा। भाई जो मरीज़ आके वेंटिलेटर डायलिसिस पर रोज़ाना डायलिसिस कराता है, जिस पे हमारा महीने का ढाई लाख रुपए लग रहा है, हर दूसरे दिन साढ़े सत्रह हज़ार का डायलिसिस हो रहा है, जब वो सुनेगा zafar abbas को मार दिया तो क्या वो ये बोलेगा कल से मैं नहीं आऊँगा डायलिसिस कराने, zafar abbas मर गया? या आएगा वो करवाने डायलिसिस?
ज़ाहिर है वो तो अपना काम करेगा।
वो तो आएगा, उसको जिंदा रहना है यार। वो मरीज़ जो रोज़ाना तीस तीस पैंतीस पैंतीस हज़ार खून के टेस्ट फ्री में हो रहे हैं, जब वो सुनेंगे सुबह आके आज zafar abbas मर गए, उनकी नमाज जनाजा ज़ोहर में, तो वो ये खबर पड़ गई क्या वो भी घर चला जाएगा? <laughs> नहीं, वो तो अपना टेस्ट कराएगा, यार मेरा कल ऑपरेशन होना है, मेरा टेस्ट करो। हमने जो ओ लेवल स्कूल बनाया, वहाँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके वालिदैन क्या बोलेंगे, हमने आज से अपने बच्चों की तालीम छुड़वा दी यहाँ पर? नहीं, बोलेंगे बच्चा हमारा पढ़ेगा यार, ओ लेवल स्कूल बना के गया zafar abbas, जैसे वज़ीर आज़म का बच्चा पढ़ रहा है वही स्टैंडर्ड, एक रुपया फीस नहीं है। अरे कुर्सियाँ सत्रह सत्रह हज़ार रुपये की लाएँ बच्चों के लिए, ले आओ दिखा दो किसी स्कूल में पाकिस्तान के। तो बात यह है कि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो इंतहा पसंद अनासर है इनके एंड क्या होता है, ये लोगों को मेरे खिलाफ क्यों ये लोग कैंपेन चलाते हैं, इसको मार दो, इसको मार दो, ये सबको एक कर रहा है, इसको मार दो मार दो, इनकी ख्वाहिश है। अरे मैं दंग हूँ यार, मैं तो हर फलाही इदारे का नाम लेता हूँ, तारीफ़ करता हूँ, हर सियासी पार्टी की तारीफ़ कर रहा होता हूँ। भाई आप अपना काम करो, हमें अपना काम करने दो।
अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। आप अच्छा, आप बहुत ज़्यादा जज्बाती जो हो जाते हैं ना, ऐसा लगता है कि ब्लड ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है आपका।
मैं जज्बाती नहीं हूँ बिल्कुल भी, मैं आपको दोबारा मछली और टिक्के पे ले आऊँगा दो मिनट में। मैं तो आप, मेरा कोई ब्लड प्रेशर आई नहीं है, मैं सिर्फ भाई कर रहा होता हूँ। भाई देखिए मैं जिस लाइन पे काम कर रहा हूँ, मेरी एक लाइन है, मेरी एक लाइन है, मेरी लाइन है इस शहर से इंतहा पसंदी ख़त्म हो, इस शहर से फ़िरका वारियत ख़त्म हो, इस शहर से लिसानी तअस्सुब ख़त्म हो, इस शहर से भूख ख़त्म हो, इस शहर से नंगपन ख़त्म हो।
हाँ। हम्म।
आपका बच्चा पहनेगा फलां डॉट का कपड़ा, आपका पहनेगा फलां के का कपड़ा जाके, और आम शहर के बच्चे ईद पे कपड़े पहनेंगे पिछले साल के कपड़ों में नील लगा के पहनेंगे, क्यों?
हम्म।
उठाए ना किसी बच्चे को ईद के दिन, बोले चलना क्यों नहीं चल रहा मस्जिद नमाज़ पढ़ने, हर साल जाता था तू।
हम्म।
बोलेगा नहीं तबीयत ख़राब है, चक्कर आ रहे हैं, सर में दर्द है, उल्टी आ रही है, मोशन आ रहे हैं। कैसे जाएगा पुराना कपड़ा पहन के नमाज़ पढ़ने? वो डर रहा है यार, सारे बच्चे मजाक उड़ाएंगे मेरा। ये बात कैसे बताए कि तुम सबने तो अफ्तारी और सहरी की पंद्रह दिन, मेरे घर में तो बीस दिन तक ना अफ्तारी थी ना सहरी थी। वो तो मोहल्ले के फला साहब ने एक दिन भेज दिया था तो हमने थोड़ा थोड़ा खा लिया। हम फला के मैयत में गए थे, वहाँ खाना खाया हमने। हम फला के सोयम में चले गए तो उसके यहाँ खाना खाया। सच है, लोग इंतजार कर रहे हैं भाई इस वक्त कि कोई मरे उसके यहाँ खाना हो, दफना के आके तो हमारे बच्चे पेट भर के खा लें। खाना ही नहीं है, बातें कर रहे हैं लोग इस वक्त। मैं तो चैलेंज कर रहा हूँ, मैंने भी ए आर वाई पे बैठ के बोला कि साठ हज़ार रुपये जिसकी तनख्वाह है, सिक्सटी थाउजेंड, बड़ी तनख्वाह है ना, ढूंढे से नहीं मिलती। पैंतीस हज़ार रुपये दो कमरे के फ्लैट का रेंट है, पंद्रह हज़ार के इलेक्ट्रिक ले लेती है, पाँच हज़ार गैस वाले ले लेते हैं, पाँच हज़ार बचा तो नौ हज़ार रुपये बस का किराया लगता है ऑफिस दफ्तर जाने का, चार हज़ार के मकरूज हो गए।
हम्म।
खाना कहाँ से आएगा, फीस कहाँ से आएगी, किराया कहाँ से आएगा? बातें करवा लें आप लोगों की, हम तो सिर्फ यही कह सकते हैं, कहानियाँ हैं यार। मैंने तो परसों हमारी लेडीज़ विंग ने वीडियो बनाई है कि भाई हम जिनके घरों में राशन देने जा रहे हैं, हमारा कलेजा फट जाता है, वो फैमिलीज तो देने वाली थी। तो भाई इस वक्त ईद के कपड़ों के हवाले से अगर बगैर सिले कपड़े देना चाह रहे हैं दे दें, टाइम है, हम लोगों तक पहुँचा देंगे। हम दो लाख जोड़े देते हैं हर साल लोगों को ईद के, इस बार शायद दस लाख चाहिए। तो हम तो खुला काम कर रहे हैं, हम तो सीधी सीधी बात कर रहे हैं भाई, बहुत हो गया यार, मुल्क को आगे जाने दो।
अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। देखिए जहाँ जहाँ पर आपके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा होता है तो आपको ऐसा लगता है कि जायज़ तनकीद भी आप पर होती है और उसको आप रिसीव करते हैं?
मैं आपको बिल्कुल सच बता रहा हूँ, हमारे ऊपर प्रोपेगेंडा शायद एक परसेंट होता है, नाइन्टी नाइन परसेंट लोगों की दुआएं और सपोर्ट हैं।
हम्म।
आप यकीन जाने, हम कहीं चले जाएं, बाज़ औक़ात मुझे हाथ जोड़ के लोगों को बोलना पड़ता है कि मैं मैयत में आया हूँ, सेल्फी ना खींचो, मैं किसी के जनाजे में आया हूँ, मुझे ज़िल्लत महसूस हो रही है, प्लीज़ ना करें। लेकिन वो बेचारे वो उन मैं आपसे झूठ नहीं बोल रहा हूँ, अगर सहरी में रोज़ाना बीस हज़ार लोग आ रहे हैं खाना खाने, तो कम से कम दो चार सौ छः सौ लोग सिर्फ देखने आ रहे हैं, हम Zafar को करीब से देख लें कि कैसे ज़िंदा है, अब तक कैसे छोड़ा हुआ है माफियाज ने इसको, हम देख लें ज़िंदगी में इसको देख लें, कल को जब बीमार दिया जाएगा तो हम बोलेंगे यार हमारे दौर में एक लड़का था Zafar.
हम्म।
तो लोग सिर्फ देखने आ रहे हैं, वो कहते हैं सिर्फ नहीं ना खाना नहीं चाहिए, इशारा करते हैं, एप्लीकेशन नहीं देनी है, कोई दरख्वास्त नहीं है, सिर्फ एक मिनट करीब आ जाएँ। यूँ आता हूँ, छूते हैं, बोलते हैं यार thank you, बहुत अच्छा काम करो, लगे रहो, हिम्मत नहीं हारना।
हम्म, नहीं अल्लाह आपको मज़ीद हिम्मत दे।
तो हम तो, और मैं आपको क्लियर बता दूँ, हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा प्रोपेगेंडा कुछ नहीं है, एक परसेंट है, और वो मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा, वो करते हैं, उससे मेरा मोटिवेशनल लेवल हाई होता है और मैं अच्छा बोलता हूँ, लोगों को अच्छी तस्वीर दिखाता हूँ।
अच्छा आप हम्म। नहीं मुझे एक दोस्त ने कहा मैं Zafar भाई से ये पूछना कि आप पर जो जायज़ तनकीद होती है उसको रिसीव करने का कोई मैकेनिज्म बनाया आपने?
हमारे पास तो, अबे भाई मैं एक बात सुनो, मेरी बात सुनो यार, क्यों कर रहे हो तनकीद, पहले ये बताओ क्यों कर रहे हो भाई? आपने एक रुपये डोनेशन दिया है, आप मुझे गलत करते देखेंगे, आप मेरी इसलाह कर दो फ़ोन पे।
हम्म। हम्म।
आप social media पे कमेंट्स लिख रहे हो कि इन फ़कीरों को चिकन बिरयानी खिला रहे हो, अल्लाह तुम्हें गर्क कर दे। <laughs> अबे भाई तुम्हारे बाप से पैसे लिए, तुमसे लिए। फ़कीर किसने कह दिया मेरे मेहमान हैं, मेरी दावत में आए हैं, दस्तरखाने इमाम हसन के नाम से हमारा दस्तरखान है, खैरात हम खिलाते नहीं हैं, सदका हम खिलाते नहीं हैं, तुम्हें क्या प्रॉब्लम है?
हाँ। हाँ।
तुम सो यार, तुम्हारी बेगम ने अफ्तारी बनाई नहीं बनाई, वो गुस्सा हम पे क्यों निकाल लो यार, बाहर से मंगवा लो पकौड़े, वहां से खा लो, तुम हम पे गुस्सा निकाल लो।
अच्छा, इसका ज़रा बताएगा ना कि तो दस्तरखान इमाम हसन की रिवायत तो बहुत पुरानी रिवायत है ये तो, तो ये आपको आइडिया कैसे आया, ये किस तरह शुरू किया?
देखें, आइडिया मुझे ऐसे आया कि मेरे घर में अगर मेरी नौकरी चली जाए या मेरा मुझ पर कोई बुरा वक्त आ जाए और मेरे बच्चे भूखे हों, मेरी बीवी भूखी हो और कोई मुझे बोले जाओ सदका या खैरात का चावल ले आओ रोड से, तो मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा।
हम्म,
मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मैं जाऊँ किसी से बोलूँ यार वो आपके इंतकाल हुआ है, मैयत का सदका निकाला हुआ दे तो मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरे लिए बहुत मुश्किल होगा। मैं अपनी बात कर रहा हूँ। तो मैंने बोला काम वो होना चाहिए जिसमें किसी को शर्म ना आए। मदीना मुनव्वरा में, मदीना मुनव्वरा के बाहर रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े नवासे हज़रत इमाम हसन ने मुसाफिरों के लिए एक दस्तरखान लगाया था। बड़ा मशहूर दस्तरखान था जहाँ पे बादशाह, फ़कीर, अमीर, गरीब कोई भी खाना खा भी सकता था और पार्सल भी ले जा सकता था। हमने उनकी सुन्नत पर अमल करते हुए 2010 में क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार के नीचे लगा दिया दस्तरखान, और वो दस्तरखान आज आज़ाद कश्मीर तक पहुँच गया। ना सदका खिलाते हैं ना खैरात खिलाते हैं, जो अपने बच्चों पे खर्च कर रहे हो वो खिला रहे हैं, दावत है। अभी पंद्रह रमज़ान आएगी, इमाम हसन की विलादत का दिन होगा, आप देख लीजिएगा मैं कैसे सजाऊंगा। गुब्बारे भी लगे होंगे, हज़ारों किलो लाखों किलो लोग मिठाइयाँ लेके घरों से आ रहे होते हैं, बिला तफरीक आ रहे होते हैं कि भाई रसूलुल्लाह के घर में खुशी आई है, सब लेके आ रहे होते हैं, और वहाँ पर आतिशबाजी भी होती है, सहरी भी होती है। हमारी लाइन अलग है, हम तो क्लियर बोल रहे हैं, आप जितना तप रहे हैं मैं उससे ज़्यादा तपाऊंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं जो काम कर रहा हूँ, एक लाख रज़ाकार तो सिर्फ मैंने पेशावर में तैयार कर दिए हैं। रज़ाकार जिनके जहन क्लियर हैं कि अगर सैलाब आया है, सब डूबे हुए हैं, उनकी मदद करनी है, तो ये हाथ जो आगे बढ़ेगा कोई भी पकड़ेगा उसको पानी से निकालना है, यूं नहीं करना हेलो मेरी ज़बान बोलने वाला कौन कौन है हाथ ऊपर करे डूबे हुए लोगों में, हेलो फला फला मसलक का कौन है हाथ ऊपर करे, no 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 no. सैलाब आया है ना, आफत आई है ना, मेरे पे बड़ी तनकीद होती थी कि तुम सैलाब में आंख बंद करके राशन क्यों भेज रहे हो हर गांव में, पाँच पाँच लाख दस दस लाख बोरे राशन क्यों भेज रहे हो, आर्मी के थ्रू, नेवी के थ्रू, एयरफोर्स के थ्रू, रेंजर्स के थ्रू, पुलिस के थ्रू, खुद चार चार सौ ट्रक डेली। तो क्या करूं, सैलाब में डूबे हुए लोगों से जाके मसलक पूछूं उनका, उनका मजहब पूछूं, उनकी ज़बान पूछूं? नो, क्लियर ईदी साहब की लाइन। और हमारा दीन क्या बोल रहा है, हमारा दीन क्या बोल रहा है, मुसीबत ज़दा की मदद करो, या इससे आगे भी कुछ कह रहा है, पड़ोसी की मदद करो, या कह रहा है पड़ोसी वो जो तुम्हारी ही बरादरी का हो या तुम्हारे ही मजहब का हो या तुम्हारे ही मसलक का हो, या दीन कह रहा है कि पड़ोसी भूखा नहीं सोना चाहिए। पड़ोसी के घर में देख लो, ऐसा ना हो तुम्हारे घर में तो अच्छे खाने बन रहे हैं, उसके घर में भूख हो। पड़ोसियों की भी मुख्तलिफ अक़साम मिलती है, कोई कहता है दस घर, कोई कहता है बीस घर, कोई कहता है चालीस घर। ऐसा ही है शहर में अगर कोई भूख की वजह से खुदकुशी करेगा, क्या क़यामत के दिन सिर्फ उसकी फैमिली से सवाल होगा या पूरे शहर से सवाल होगा?
ज़ाहिर है सबकी जिम्मेदारी है,
वो सबकी जिम्मेदारी है। लेकिन मुझे मत पाबंद करो, मुझ पर मत प्रेशर डालो।
कि तुम भी फला फला चीज़ें पूछ के काम करो। नो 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 नो,
अच्छा, एक बात जो लोग पूछते रहते हैं कि क्या JDC के पास कोई लॉन्ग टर्म मैकेनिज्म है? क्योंकि हम पाक, पाकिस्तान में, अगर मैं बात कंप्लीट कर लूँ, पाकिस्तान में हम देखते हैं जो इदारे हैं या जो तंजीमें हैं ना, वो बहुत पर्सन सेंट्रिक होती है, एक फेज़ होता है।
नहीं, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं।
जैसे माशाअल्लाह आप फेस हैं, तो आपका मैंने स्कूल देखा और बहुत ही शानदार, और ज़ाहिर देख के हम हैरान हो गए कि इस शहर में इतना ज़बरदस्त आपने काम फ्री कर रहे हैं। लेकिन अब आप ओ लेवल्स की बात करते हैं ना, तो ये बच्चे जब सीनियर क्लासेस में आएंगे और सी आई के एग्ज़ाम देंगे तो कम से कम एक जो पेपर ओ लेवल्स का होता है वो पंद्रह से पच्चीस हज़ार के दरमियान होता है आजकल, उस वक्त तक पैसे और बढ़ जाएंगे। तो ये जो इतने लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट्स हैं, आपकी इसकी वायबिलिटी के बारे में कभी आप सोचते हैं आप?
देखिए मैं बताऊँ, मसला ये है, मुझे जब कोविड आया तो मुझसे बैंकर्स ने राब्ता किया, बोला भाई आप अगर पाँच अरब रुपए रखवा देते हो तो हम आपको अट्ठारह उन्नीस परसेंट सालाना देंगे, तो आपको महीने के इतने करोड़ रुपए मिल जाएंगे प्रॉफिट, उससे अपना इदारा रन करो।
हम्म।
मैंने उनकी तरफ देखा, मैं हैरत में आया, मैंने कहा भाई ये पैसा तो जो लॉकडाउन में घरों में लोग भूखे बैठे हैं उनके लिए। तो उन्होंने बताया फलां ने भी रखवाया, फलां ने भी किया, यूँ किया यूँ किया, आप पागल हैं क्या, ये पैसा रखें आगे काम आएगा।
हम्म।
मैंने कहा नहीं। अभी सैलाब आया, फिर वही बात हुई, ले आए पैसा, बीस परसेंट दे देंगे आपको, एक अरब रखवाएं साल का बीस करोड़ रुपये प्रॉफिट लें, पाँच अरब रखवाएं साल का एक अरब प्रॉफिट लें, उस एक अरब को डिवाइड कर दिएगा बारह महीनों पे, हर महीने उतना पैसा हमसे लेते रहिए, अपना इदारा चलाएं, छः आठ करोड़ दस करोड़ आपके काफ़ी नहीं महीने का वेलफेयर के लिए।
हम्म।
मैंने कहा नो नो नो, ये पैसा सैलाब के लिए।
हम्म।
ऐसे ही मैं आवाज़ नहीं लगाता था कि डेली चार सौ ट्रक राशन निकल रहा है। हमने नेवी को दिए हैं पच्चीस हज़ार बोरे राशन, हमने एयरफोर्स के साथ मिलके किए हैं पचास हज़ार बोरे, हमने सिंध रेंजर्स के साथ पचास हज़ार बोरे, हम पचास हज़ार मरीजों के खून के टेस्ट दादू में कर रहे हैं, मशीनें गई हैं और उनको दवाइयाँ फ्री में, डॉक्टर्स, कश्तियाँ, पैसा लग रहा था।
हम्म।
कौन सा पैसा जो बैंक क्या बोल रहा था कहाँ ले आओ, बैंक में रखवा दो, ये टाइम तो गुजर जाएगा, भूखे भूखे रहने दो, तुम्हारा क्या जा रहा है, ये लोग हमें मशवरे दे रहे थे।
बैंक में रखवा दें और इंटरेस्ट लें उस पर,
हमने कहा नो। तो जब मैं अल्लाह के भरोसे पे काम कर रहा हूँ तो ये आगे कौन चलाएगा निज़ाम? मुझे अब ज़्यादा चालाक होने की ज़रूरत नहीं है, मेरे अकाउंटों में इस वक्त भी पैसा नहीं होगा, जाएँ चेक कर लें, खुदा के भरोसे पे चल रहा है सब कुछ, खुदा के भरोसे चल रहा है।
डे टू डे बेसिस पे चला रहे हैं हम।
हाँ डेढ़ अल्लाह मेरा काम थोड़ी है किसी का इलाज कराना, अल्लाह का काम है, लोगों का खाना देना अल्लाह का काम है। हम तो बस कोशिश कर रहे हैं और अल्लाह ही पीछे से बैकअप दे रहा है और सब कुछ अल्लाह चला रहा है, हमारा कोई वज़न नहीं है, कोई औकात नहीं है। मैं यकीन जाने आप, मैं सारी टेक्निक्स जानता हूँ। मैं पाकिस्तान का सबसे कम उम्र मल्टीनेशनल कंपनी का नेशनल सेल्स मैनेजर रह चुका हूँ। दो हज़ार सात आठ में मेरे पास पाकोला फ्लेवर्ड मिल्क की डिस्ट्रीब्यूशन थी और मैं सब काम उस वक्त जब JDC नहीं थी, आधा कराची और फिर उसके अलावा मेरी ट्रैवल एजेंसी, सब कुछ काम मैं कर रहा हूँ।
हम्म।
तो मुझे चालाकी नहीं समझनी। मैं एक संजीदा वीडियो करता हूँ ना अगर, जिसमें लोगों से अपील करता हूँ, तो उसके आगे मैं पंद्रह मिनट लोगों को हंसाता भी हूँ, जबकि मुझे पता है संजीदा वीडियो के आखिर में अगर हंसा दूंगा तो लोगों का जहन फ़ौरन चेंज हो जाएगा, छोड़ो चैरिटी वैरिटी हंसो।
हम्म। हम्म।
तो मुझे, मैं हर, आप मेरी कोई वीडियो देख लें जहाँ संजीदा बात करता हूँ उसके आगे पच्चीस मिनट तक लोगों को हंसाता हूँ। ये देखें फंसी भाई हमारे, इन्होंने नहाया नहीं है, ये फलां ये ढिमाका है, ये देखें वो भाई पकौड़े का साइज़ बड़ा कर लो। मैं जानता हूँ लोग डिप्रेशन में हो, मेरा मेरा मैं अपना प्रोजेक्ट बताता हूँ, मेरा ये टारगेट नहीं है मैं प्रोजेक्ट बता के उनको उस जहनी दबाव में शिकार कर दूँगा, जब तक jdc को पैसे नहीं भेजेंगे तो हमारी शायद कोई दुआ ही कबूल नहीं होगी। No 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 no, मैं सब कुछ समझता हूँ, मैं कोई पागल वागल नहीं हूँ। मैं इन लोगों को भी जानता हूँ जो शरारतें कर रहे होते हैं, मैं कहता हूँ अच्छा है खुश रहो तुम, किसी ना किसी को तो मुतमईन कर रहे हो, अपना प्रोफाइल तो बनाओ यार, जाओ खुश रहो।
चलिए सारी बातें आपने समझ ली, अब कुछ समझा भी दें हमें। एक तो आपने <laughs> J D C free I T centre बनाया और जो स्कूल का आपका आइडिया है, क्योंकि आप जानते हैं off the school का एक हम एक जो इनिशिएटिव रन कर रहे हैं उसमें ऑन भाई और आप आपके हैदर अब्बास भाई इन सब के बड़े हाँ।
मैं आपको नहीं नहीं मैंने आपके स्कूल मैंने आपके स्कूल देखे और मुझे मैं हैरत में हूँ कि कराची में इस किस्म के स्कूल हो सकते हैं। मेरे लिए बड़ी हैरत की बात है कि आपने मस्जिद के अंदर जिस तरह से स्कूल बनाया और एक लोगों को आइडिया दिया, क्योंकि देखें ना आप आप कमाल काम कर रहे हैं, कमाल काम कर रहे हैं।
नहीं, मैं आपके स्कूल के बारे में जानना चाह रहा हूँ कि जो आपका स्कूल का आइडिया था ये कहाँ से आपके जहन में आया और इसकी क्या आगे तक किस तरह से देख रहे हैं इसको?
देखें मैं मुख्तलिफ़ स्कूलों में जाता रहता हूँ, मुझे बुलाते हैं स्पीच करने के लिए कोई बुला रहा होता है। जैसे अभी बीकन हाउस ने बुलाया था अपनी मेन ब्रांच में, फ़लस्तीन के लिए उन्होंने सपोर्ट किया, चेक दिया बच्चों ने।
हम्म।
मैं जाता रहता हूँ तो मुझे अफसोस होता था कि ये कौन सा तरीक़ा है यार कि पुल के उस तरफ के बच्चे कुछ और स्कूल में जाते हैं, वो बच्चे जिन स्कूलों को इधर देख के बाथरूम भी ना बोलें वहाँ पे हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, क्या है? तो हमने बोला भाई ये निज़ाम चेंज करो। हम मुख्तलिफ एन जी ओज़ के स्कूलों में गए, हमने कहा नहीं नहीं नहीं, हमने कहा सबसे बड़ा प्राइवेट स्कूल दिखाओ। हम उस स्कूल में गए, हमने कहा भाई ये क्या है? हमने कहा भाई ये कुर्सी कितने की? उन्होंने कहा पैंतीस सौ की। मैंने ना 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 ना, मैंने कहा भाई कोरिया के स्कूल दिखाओ। सर्च किया, देखा कितने की चेयर है, मालूम हो जी पाकिस्तानी तकरीबन पड़ेगी एक बच्चे की चेयर सिक्सटी डॉलर की। मैंने कहा ऑर्डर दे दो। मैंने कहा ये कौन सा बोर्ड है? बोला ये फ़लाँ बोर्ड है। मैंने नो नो नो, मैंने कहा यूके का स्कूल दिखाओ, ये क्या है? उन्होंने कहा इंटरेक्टिव बोर्ड है। वो मैंने बोला क्या होता है?
हम्म।
बोला इस पर टीचर ही उंगली से टच करेगी सब कुछ हिलेगा।
हम्म, तो मैंने आपके स्कूल में चलाया आके।
चलाया आपने। मैंने कहा लगा दो ये बोर्ड, कितने का? बोला इतने लाख का है। मैंने लगा दो। मैंने कहा प्रोजेक्टर कितने का है? उन्होंने इतने हज़ार का है। मैंने कहा इसमें क्या है ख़ास? बोला इसके लिए पूरा कमरा पहले अंधेरा करो, उसके बाद बच्चों को नज़र आएगा। मैंने कहा हटा दो, कोई और प्रोजेक्टर। उन्होंने कहा ये प्रोजेक्टर ऐसा है रोशनी में भी ऐसा कर देगा जैसे सैनमा। मैंने कहा ये लगा दो। मैंने कहा एसी दिखाओ। उन्होंने कहा ये एसी है फ़लाँ ये AC। हर क्लास में एसी, स्प्लिट, प्रोजेक्टर, बच्चों के लिए नीचे बैठ के एक्टिविटी के लिए कालीन, कुर्सियाँ, हर चीज़ लगा दी और एक रुपया फ़ीस नहीं है। बीस हज़ार वालदैन ने फॉर्म भरे थे। जो पहले दो हज़ार वालदैन रात सात बजे से लाइन में लग गए तो उनके फॉर्म एक्सेप्ट किए। उसमें से तीन सौ इकतीस बच्चों को एडमिशन दिया। सिंध गवर्नमेंट को लेटर दे दिया है कि अगर आप हमें सपोर्ट करते हैं हम ऐसे स्कूल सिंध भर में खोल देंगे, पूरे पाकिस्तान में खोल देंगे।
हम्म।
वज़ीर आज़म का बच्चा ओ लेवल ए लेवल करके निकले और ये गरीब का बच्चा निकले, साथ खड़ा कर लेना, यही ऊपर होगा।
हम्म। अच्छा, मैं ये जानना चाह रहा था कि एक स्कूल तो आपने बहुत शानदार बना दिया और साढ़े तीन सौ बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं अभी, के जी वन है, नर्सरी है, प्री नर्सरी है, इस साल क्लास वन भी आपकी आ जाएगी। तो इतनी कैपेसिटी और इतनी प्लानिंग है कि अगर आपको सिंध हुकूमत या पंजाब हुकूमत या दीगर सूबों की हुकूमत आपके साथ तआवुन करे तो दीगर सूबों में, दीगर शहरों में भी आप ऐसे स्कूल बना सकते हैं?
हमारे पीछे कौन है? मैंने आपको क्या बताया, किसकी सपोर्ट है?
अभी तक तो ये समझ अल्लाह की सपोर्ट है आपके पीछे।
तो आप क्या समझते हैं हम कमज़ोर हैं? आप क्या समझते हैं? हल्की सपोर्ट है?
नहीं नहीं। यानी कि इंशाल्लाह मज़ीद स्कूल भी हम आप आपके देखेंगे।
अरे जिस दिन पहला डायलिसिस सेंटर लियाकताबाद में बनाया था और दुनिया को बुला के बोला था आओ देखो फिरजीनियस की मशीन, फिरजीनियस का डायलाइजर, फिरजीनियस की किट, ये रहा जनरेटर सौ के वी ए का, ये टच बेड बेड लगे हुए हैं। लियाकताबाद के लोगों, गुर्दे के मरीजों, तुम जाते हो सरकारी अस्पतालों में आठ आठ घंटे वेट करते हो, दो घंटे का डायलिसिस होता है, चार घंटे का कराओ बगैर वेट के, एक पैसा नहीं देना। लोग कह रहे थे दूसरा बना के दिखाना ऐसा। आज सरजानी टाउन, फाइव स्टार चौरंगी, समनाबाद, अलनूर, सोल्जर बाजार, लियाकताबाद, गुलशन इकबाल, काला बोर्ड, लियारी, हर जगह खुल गया। साल दो साल तीन साल हो गए, मस्जिद खुलने जा रहे हैं, सब फ्री है। तो बात यह कि पहला स्कूल अभी देखते जाइए, अगला स्कूल इससे ऊपर होगा भाई। मैं तो कोशिश करूंगा बच्चा जूते से चले ही नहीं, अंदर आए खुद ब खुद लिफ्ट लगी हो, बच्चा चलता हुआ जा रहा हो। <laughs> मैं बहुत तबाहूंगा अमीरों को कि देखो गरीब का बच्चा कैसे पढ़ रहा है।
अच्छा असल में ना वो बात आपसे बहुत दफ़ा लोग ये कर चुके हैं ना कि आप जो भी माशाल्लाह काम करते हैं ना उसके अंदर ग्रैंडर पैदा कर देते हैं ना, एक एक्स्ट्रा वेगांजा काम बहुत बड़े सतह पर। तो इसकी क्या वजह है कि हर काम इतनी बड़ी सतह पर क्यों करना है?
यार मेरी ज़बान पे चढ़ गया सबसे बड़े, मैं तो पकौड़ा भी खा रहा हूँ प्लेट में, बोलता हूँ दुनिया का सबसे बड़ा पकौड़ा।
<laughs> हाँ। <laughs> अच्छा फिर लोग मजाक भी उड़ाते थे कि हर चीज़ jdc की नंबर वन है।
<laughs> मैं क्या करूँ यार, अल्लाह ताला रंग लगाने वाला है, हमारी कोई औकात नहीं है। हमारे मुंह से जो जुमला निकल जाता है वो निकल जाता है। मैं तो भाई लोगों को खुश कर रहा हूँ, हंसा रहा होता हूँ। अब भाई कोई आदमी मुझसे नाराज़ हो, मेरे लतीफ़े में भी तपरा, मैं क्या करूँ। <laughs> मैं तो लोगों को हंसाता रहता हूँ, कैसे खुश हूँ यार, टेंशन वाली ज़िंदगी है यार।
तो मतलब आपने तय कर लिया कि जो काम भी करना है नंबर वन ही करना है।
हम कोशिश कर रहे हैं, बाकी रंग लगाना अल्लाह का काम है।
अच्छा कोविड के टाइम का बताएं, हम देखते थे आपके वीडियोस में कि आप अपने घर भी नहीं जा रहे और सक्कर में थे, वहाँ पे भी तिक्के खिला रहे हैं, उस पर भी लोगों को क्या कहना था कि दाल क्यों नहीं खिला रहे सक्कर जाके, यहाँ पे भी तिक्के खिला रहे हैं।
हम सक्खर में जिस वक्त पहले सेंटर में पहुँचे, जब मरीज़ पहले दिन पहुँचे थे पाकिस्तान में, तो मैं गया उस सेंटर में, हर तरफ धुआं ही धुआं था। मैंने कहा क्या है ये? एक ने बताया ये मोटीन स्प्रे है, दूसरे ने बोला ये दूसरा स्प्रे, तीसरे ने बताया तीसरा स्प्रे। जो स्प्रे कर रहे थे वो मशीनों के अंदर पूरे ढके हुए थे।
हम्म,
थोड़ी देर बाद एक साहब ने मेरे कंधे पे हाथ रखा हुआ था, कहने लगे बेटा तुम लोग कब आए? मैंने कहा मैं तो सर अभी आज ही सुबह पहुंचा हूँ, सुना है यहाँ खाने वाने के बड़े मसले चल रहे हैं, फेंक के दिया जा रहा है खाना लोगों को, ये वो, और मरीज़ आए हुए हैं यूँ वो।
हम्म,
और मैंने कहा मरीज़ नहीं है, क्वारंटाइन किया हुआ है यार, और ये और वो। तो मैंने कहा आप कौन है? कहने यार मुझे दो दफ़ा पॉजिटिव आ चुका है। मैंने उनका मुँह देखा, <laughs> निगेटिव पॉजिटिव क्या होता था वो? <laughs> मैंने कहा अच्छा। तो मैंने कहा अब तो कोविड का मरीज़ कंधे पे हाथ रखा हुआ है, <laughs> अब क्या डरना। तो मैंने पहले ही दिन, हाँ तो मैंने पहले दिन ही मास्क उतार के फेंका और फिर मैंने उसके बाद मास्क नहीं पहना।
पॉजिटिव मतलब है उसको। हम्म,
कभी कोई सरकारी जगह चलेगा, प्रेशर आया तो पहन लिया। फिर मैंने खुल के काम किया। मैंने कहा यार ये सारे अच्छी फैमिलीज़ के लोग हैं, आपने शक की बुनियाद पर इनको बंद किया, कोई नाज़िमाबाद का, कोई गुलशन का है, वो भी सक्खर में लाके आपने बंद किया। वहाँ पूरा सक्खर एहतजाज कर रहा था कि सक्खर से इन लोगों को निकालो, मरीज़ों को, पूरा सक्खर क्या आपको कोविड की हाइप थी।
हम्म,
तो मैंने कहा नहीं यार खाने तो कम से कम अच्छा दो यार। फिर मैंने वो डी सी या ए सी कोई मौजूद था वहाँ पे, राना नाम था या क्या नाम था, तो मैंने खाने का पैकेट जब खोला तो उसके अंदर बदबू आ रही थी, सड़ा हुआ आलू था। बूढ़ी बूढ़ी औरतें हैं, अब क्या कर रहा हूँ? तो फिर मैंने जो सक्खर का सबसे बड़ा कैटर था, जो अगर वज़ीर आज़म दौरे पे आया उसके लिए खाना बनाता, उसको ठेका दिया और वहाँ बैठाया।
हम्म।
और फिर सिंध गवर्नमेंट आई, सिंध गवर्नमेंट अखराजात उसके सिंध गवर्नमेंट नहीं बर्दाश्त किए, लेकिन मैंने फिर वो मेन्यू ऐसा लगवा दिया था कि जूसेस और ये और वो। मैं वहीं रहा फिर एक महीने। फिर बीच में मैं दस दिन बाद अपने बच्चों से मिलने आया तो जैसे मैं कराची उतरा तो लोग मुझे देख के भागना शुरू हो गए। जिधर से गुजरो सन्नाटा, लोग दूर दूर से हाथ हिला के भाग रहे, भागो मौत आ रही है तो गले मिल लिया तो।
से, उस वक्त सेल्फी लेने भी नहीं आ रहा था कोई।
अब मैं अपने घर गया, फिर मैं दूर से बच्चों से मिला, मैंने कहा दूर से मिला, फिर मैं ऑफिस में ज़मीन पे सोया और फिर मैं सुबह ही फिर फ़ौरन वापस आ गया सक्खर।
हाँ।
मैंने कहा भाई तो ऐसा लग रहा है पूरा कराची मेरे चक्कर में कोविड का शिकार हो जाएगा।
तो क्या आपको कोविड में यकीन नहीं था कि आपको कोविड हो सकता है?
जब मैं कोविड को निपटा के सक्खर से वापस पहुंचा हूँ घर, जैसे ही घर पहुंचा हूँ तो उस दिन मुझे हुआ बुखार।
हम्म।
और बुखार हुआ तो मैं उस वक्त भी, मुझे इतना शदीद बुखार हुआ कि मेरी हड्डी पसली सब बराबर हो गई, मतलब मैं करवट नहीं ले सकता था तीन दिन तक। लेकिन मैं उस वक्त भी इस कैफियत में था कि मुझे यकीन नहीं आ रहा था कोविड, और ना मुझे यकीन था कोविड है, ना मेरे घर वालों को यकीन था। कराची में कोविड के लोग बहुत कम थे उस वक्त ना, और जहाँ होते थे वहाँ बाहर डीसी आके खड़ा हो जाता था, रेंजर्स आ जाती थी, घर के ऊपर वो पूरा बुरका पहना दिया, तो एक मैं ठीक हो गया।
हम्म,
<laughs> तो कोविड हुआ और सही हो गया, लेकिन हुआ बड़ा ख़तरनाक हुआ भाई।
हाँ।
मतलब उसके बाद दो साल तक आप पानी स्पीड में नहीं पी सकते थे।
अच्छा तो आप टेस्ट पॉजिटिव हुआ था आपका?
हाँ हाँ हाँ, कोविड कराया ही नहीं था।
आए थे? नहीं करवाया नहीं आपने, इसलिए आपको पता नहीं था।
अगर हम कराते तो कितनी टेंशन फैलती।
अच्छा आप खुद social media देखते हैं? आप देखते हैं तो मतलब कभी तन्हाई में बैठ के सोचते हैं कि मैं इतना काम कर रहा हूँ और ये इस किस्म की बातें हो रही हैं तो डिप्रेशन वगैरह का सामना होता है आपको?
मैं देखता हूँ। नहीं नहीं, कोई डिप्रेशन नहीं। मैं उस जिस माशरे में पला बड़ा हूँ, जहाँ मैं पैदा हुआ हूँ, मैंने वहाँ देखा है कि यहाँ एक लड़की है शादीशुदा, उसका शौहर सुबह आईटी इंजीनियर है, नौकरी के लिए जा रहा है, और बीस मिनट बाद उस लड़की के नंबर पे फ़ोन आता है कि ये मोबाइल फ़ोन किसका है?
हम्म।
वो बोलती है मेरे शौहर का नंबर है। जी आप अब्बासी की मोर्चरी आ जाइए। बोलती है क्यों?
हम्म।
बोलते हैं मैं मोर्चरी आ जाए। शायद उस लड़की को पास को पता भी नहीं होता मोर्चरी मुर्दा खाने को बोलते हैं। और उसके बाद जब वो घर वाले वहाँ पहुँचते हैं तो मालूम होता है उसके शौहर को मार दिया। और उस औरत को बेवा हुए आज शायद बारह साल हो गए होंगे, दो हज़ार तेरह में बारह में जिस तरह उसके लोगों को मारा गया शहर में, तो उसको यही नहीं पता होगा, आज तक भी नहीं पता होगा कि मेरे शौहर का कसूर क्या था, उसका मसलक किसी को पसंद नहीं था, उसकी ज़बान किसी को पसंद नहीं थी, वो क्यों मारा नहीं मालूम। वो अपने दो बच्चों को जो उस वक्त शायद दो साल और तीन साल के होंगे, आज तेरह और चौदह साल के हो गए होंगे, वो बच्चे अभी ईद आएगी बगैर बाप के नमाज़ पढ़ने जाएंगे, बच्चों को भी नहीं मालूम है मेरे बाप का कसूर क्या था, आईटी इंजीनियर था मेरा बाप।
हम्म।
इस शहर में नब्बे नब्बे सौ सौ डॉक्टर नहीं मारे गए भाई, यहाँ तो इतनी इंतहा पसंद है। अभी हमने थोड़े दिनों पहले एक डॉक्टर को देखा जो अब मतलब है डॉक्टर एक बड़े मनसब पे, लेकिन उसके अंदर से जो फ़िरका वारियत निकल रही थी आप तसव्वुर नहीं कर सकते।
हम्म।
यहाँ तो आप टाइम लगेगा चीज़ें सीधी होने में।
कितना टाइम लगेगा Zafar भाई?
रियासत को मजबूत हिकमत अमली इख्तियार करनी पड़ेगी, लोग ऐसे प्रोग्राम करने पड़ेंगे, लोग एक दूसरे के साथ उठें, बैठें, मिलें, देखें।
तो इंटरफेथ हार्मनी पे आपने भी खुद भी बहुत काम किया है।
मैं तो कर रहा हूँ, मैं तो हर साल करता हूँ, मैं तो हर साल करता हूँ। वो प्रोग्राम भी उस इंतहा पसंदी का शिकार हुआ, सब कुछ हुआ, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हम तो कर रहे हैं।
अच्छा।
डेढ़ डेढ़ लाख लोगों को एक साथ बैठाते हैं और सब तमाम मसालिक के उलमा होते हैं, तमाम मज़ाहिब के उलमा होते हैं, पेशवा होते हैं, पाकिस्तान के बड़े नात ख़ान होते हैं। अभी भी आप देखें अगर सहरी का जो हमारा प्रोग्राम चल रहा है उसके अंदर पहली रमज़ान से कारी वहीद ज़फ़र कासमी साहब हैं, जनाब मंज़रुल थानवी साहब हैं, मौलाना काज़ी अहमद नूरानी साहब हैं, सिद्दीकी साहब हैं जो कल रात में आए हुए थे आलिम दीन, और मोहसिनी साहब रात में आए हुए थे।
हम्म। हम्म।
कारी वहीद ज़फ़र कासमी साहब डेली ना सिर्फ तिलावत करवाते हैं, उस पूरे पंद्रह बीस हज़ार के मजमे का तलफ़्फ़ुज़ भी सही करवाते हैं।
हम्म।
खुद कहते हैं, अब मैं पढ़ रहा हूँ बिस्मिल्लाह, आप सब बोले बिस्मिल्लाह हिर्रहमा, पूरी सूरत पढ़वाते हैं, उसमें तलफ़्फ़ुज़ सही करवाते हैं, तजवीज़ सही करवा रहे हैं।
हम्म।
बच्चों से जाके सवाल कर रहे हैं, बेटा फ़जर की नमाज़ कितने रकत है, अच्छा बेटा रोज़ा कितने साल की उम्र में फ़र्ज़ हुआ, ये लें आपको इनाम है। फिर इनाम देने के बाद बोलते हैं बेटा बताओ कितने पैसे हैं अंदर। फिर वो आपस में पूछते हैं एक दूसरे से कितने हैं। जैसे हमज़ा ताबानी साहब आए हुए थे, उन्होंने कहा भाई इसमें दस हज़ार होंगे, पाँच हज़ार निकला तो हमने कहा तो हमज़ा साहब आपके मुँह से दस हज़ार निकला तो पाँच तो आपको देने पड़ेंगे, आप सेठ हैं। मतलब उसमें हंसी मजाक भी और बच्चों को कैश मिल रहा है, बच्चों में इंटरेस्ट पैदा हो रहा है कि हम दीन की नॉलेज हासिल करें। हम तो हम तो वहाँ से सिखा भी रहे हैं लोगों को, लेकिन हमारी कोशिश सिर्फ और सिर्फ एक है, हमारे मुल्क से लिसानी तास्सुब ख़त्म हो, लोगों को सेंस आ जाए, मसला अमीरी और गरीबी का है, उस मसले की तरफ जा ही नहीं रहे हैं, समझ ही नहीं पा रहे हैं।
हम्म।
जिस हालात में डाल दो ज़िंदगी गुजारने को तैयार हैं।
हम्म।
लाइट बंद कर दो इनकी, इनकी गैस बंद कर दो, इनका आटा बंद कर दो, इनका चावल बंद कर दो, कह रहे हैं हम जैसे भी अपनी ज़िंदगी गुजार लेंगे, वरना आवाज़ उठाएंगे, ना शोर करेंगे, ना एहतजाज करेंगे, ना किसी का आगे सवाल करेंगे।
हम्म। तो एक बात ये कही जाती है ना कि आप कितने गरीबों को खाना खिला दें, उनको रहना तो गरीबी है। तो
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। आप जब किसी देखें, एक छोटी सी बात कर रहा हूँ मैं आपसे, आप अपनी खाला के घर साल में कितनी बार जाते होंगे?
पाँच छः दफ़ा तो
छः दफ़ा। लेकिन अगर एक जनरल बात होती तो ऐसा लगता है जैसे खाला के घर हर दूसरे दिन जा रहे हैं, हर चौथे टाइम गुजर रहा है, साल गुजर जाता है।
हम्म।
अगर आपने किसी को एक दफ़ा अच्छे तरीके से खिला दिया ना, उसकी एक महरूमी दूर हो गई।
हम्म।
आपने किसी को एक बार मछली की मंदी खिला दी, महरूमी दूर। अब जब वो मछली की मंदी सुनेगा सोच में नहीं जाएगा कैसी होती होगी मछली की मंदी, चावल उसमें कैसा होता होगा, मछली कैसी होती होगी, कितनी सख्त होती होगी, कितनी क्रिस्पी होती होगी, टेस्ट कैसा होता होगा, उसके साथ चटनी कैसी लगती होगी। ख़त्म, आपने महरूमी ख़त्म कर दी कि तेरा दस हज़ार रुपया खर्चा था ना एक दफ़ा टेस्ट करने का, ये ले भाई गिफ्ट की सूरत में पूरा कर दिया।
हम्म। हम्म।
Shutar Murgh ये ले, इन्होंने कभी खुद ज़िंदगी में नहीं खाया इसलिए प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, तू खा ले, <laughs> तुझे खिला दिया भाई, अच्छे तरीके से खिला लिया, कोल्ड ड्रिंक भी दे दी, हाँ भाई रोस्ट, लेमन रोस्ट, पूरी पूरी मुर्गियाँ ला के सालिम ये लो खाओ। तो वो जो महरूमियाँ दूर कर रहे हैं, और, और सीधी बात है भाई, हम अपना हिस्सा डाल रहे हैं।
हम्म।
आप जब किसी की मदद करते हैं, किसी को एक दफ़ा नया जोड़ा देते हैं तो ये सोच के देते हैं कि यार आज दे दिया कल तो नहीं होगा इसके पास नया जोड़ा।
हम्म।
नहीं, ये आपका काम नहीं है। आपने जो अपना हिस्सा है वो डाल दें, बाकी आगे अल्लाह हर एक के देखें, हमारी इतनी हमारे पास पावर है कि मैं अगली सांस ले सकूं। अभी बैठे बैठे मुझे फालिज हो जाए, कोई मुझे बाथरूम लेके जाने वाला नहीं होगा। बिस्तर पे पड़ा हूँ सब कुछ वहीं कर रहा हूँ तो भाई हमारा कोई कमाल नहीं है। तो हमें पता है, हम तो अपना हिस्सा डाल सकते हैं, जो जितना कर सकता है करे भाई लोगों के लिए। अब मैंने तो आज तक किसी मरहूम को नहीं देखा जो अपने साथ अपनी सारी जायदाद लेकर गया हूँ।
हम्म।
जो जितना ज़्यादा पैसे वाला होता है, मैंने देखा उसके बच्चे उतना ही दिक्कत दिखा रहे होते हैं उसके लिए जब उसके मुश्किल वक्त चल रहा होता है, आखिरी वक्त। बच्चे रखने को तैयार नहीं होते। अरे भाई, यहाँ तक कि इतने पैसे वाले लोग देखें कि अगर उसके पास जो वो मेल नर्स होता है, पचास हज़ार रुपये तनख्वाह दे दो यार, तुम्हारे बाप का पेशाब पखाना धुलवाएगा, उसके बेड सोर ना हो जाए, पीठ धुलवाएगा तो बच्चे लड़ रहे होते हैं। मैं क्यों दूँ? दो महीने मैंने दिया, अब चार महीने तुम दो, बहन के घर भेज दो। अरे भाई, वो तुम्हारे लिए करोड़ों रुपये छोड़ के जा रहा है। तुम उसके बाद दो चार लाख रुपये अपने बाप और माँ पे खर्च नहीं कर सकते? नहीं नहीं, सेंटर में डलवा दो, किसी सस्ते वाले सरकारी अस्पताल का एक रूम लेके दे दो, वहाँ डाल दो अब्बा को। अपनी आंखों से देखते हैं। तो ये पैसा किस काम का? कि जो आपके आखिरी वक्त में आपको पीठ में इतने बड़े बड़े ज़ख्म जिसमें पस भरी हुई क्यों? कि बीस पच्चीस हज़ार रुपये का मेल नर्स नहीं रख सकी आपकी औलाद। छः छः गाड़ियाँ छोड़ के जा रहे थे, चार चार बंगले छोड़ के जा रहे थे, किलो के हिसाब से गोल्ड छोड़ के जा रहे थे। <laughs> ये अंजाम होता है भाई। हमने तो नहीं देखा आज तक कि कोई अपने साथ सब कुछ लेके गया।
आपके अपने घर वाले परेशान होते हैं आपके इन तमाम कामों की वजह से?
नहीं नहीं, कोई परेशान नहीं होते। आ, उनको पता है किसी दिन भी हमें कोई भी खबर सुनने को मिल सकती है और जिस लेवल पे काम कर रहे हैं, लोगों का भला कर रहे हैं, लोगों के घरों में खुशियाँ आ रही हैं, अल्लाह ताला उसके बदले हमारे घर में भी आसानियाँ दे रहा है, सुकून है घर के अंदर।
आपका घर बहुत छोटा सा है, मैं कई दफ़ा आया हूँ ऑन की जब शादी का वक्त था तो उन्होंने कमरा दिखाया मैंने मैंने कहा तो कमरा शुरू होते ख़त्म हो गया।
मेरे पास बहुत कुछ है, मैं घर का इशू नहीं है, मैं इसलिए यहाँ पर असल में मैं यहाँ पर इसलिए रहता हूँ, अगर यहाँ से बाहर निकलूँगा तो मेरी रेकी आसान से आसानी से होगी, मुझे मार देंगे जो इंतहा पसंद है। तो ये एक कम्युनिटी बेस आबादी है, मैं सेव हूँ, अब तक ज़िंदा हूँ। और मेरे लिए क्या मसला है, किसी भी मैं बड़ी ब्रांड की एक वीडियो बनाता हूँ, मुझे करोड़ों रुपए पे कर देते हैं भाई, मेरे लिए कोई मसला नहीं। घर वर लेना मेरे लिए कोई इशू नहीं, मेरा अपना बिजनेस इतना बड़ा चल रहा है यार, मेरा कारोबार इतना बड़ा है, मेरे लिए मुझे कोई मसला नहीं।
नहीं आपके वन
मेरे लिए सिर्फ एक मसला यार है ना कि मैं सेव हूँ, मैं यहाँ से बाहर निकलूँगा, मेरे मुझे मार, मैं जानता हूँ।
जो फ़कीरों वाली जो आपकी मुहिम थी उसमें एक तो किसी हमले के लिए कोई आया भी था घर पे आपके?
पीछा हुआ था, घर तक पीछा हुआ था, हाँ मैं सारी वीडियोस डाल दी थी कैसे आए थे पीछे, लेकिन देखिए हमने लोगों का जहन खोल दिया ना, आज कहाँ है फ़कीर। यही रमज़ान होता था कि आप हिल नहीं सकते थे, अभी लोग खुद भगा रहे हैं उनको, बोले भाग यहाँ से, कहाँ गाड़ी खड़ी की तूने अपनी, चल बैठ निकल यहाँ से।
पिछले साल फल वालों से भी आपका मसला बन गया था।
वो तो बनना चाहिए था ना, देखिए यार ज़्यादती है ना, आप एक सौ तीस रुपये दर्जन सरकारी रेट है, आप बेच रहे हो छः सौ, क्यों? अच्छा आज क्यों बेच रहे हो एक सौ तीस भाई? क्योंकि आपको पता था दो महीने पहले Zafar बोल रहा है बाइकआउट होगा और ऐसा होगा तारे नज़र आ जाएंगे, तो आज सब इंसान बने हुए।
तो ये आप सब कुछ सोच के करते हैं या फिर बस आपके जहन में ख़यालात आते रहते हैं कि अब ये मुहिम शुरू करनी है, अब ये प्रोजेक्ट शुरू करना है?
नहीं ना, आप जब घर में बैठे हैं और आपके वालिद साहब आके बताएं यार Zafar ये मैं तीन हज़ार रुपये के छः किलो तीन किलो फल लेकर आया हूँ, जुल्म है, तो यार डायरेक्ट डायरेक्ट इफेक्ट हो रहा है ना, डायरेक्ट इफेक्ट हो रहा है ना।
वो एक ट्रिगर पॉइंट होता है सही।
हम हमारा वाला चक्कर थोड़ी है कि हम अपनी मासी से पूछें और क्या चल रहा है, ड्राइवर को बुलाओ, खानसामा को बुलाओ, माली को बुलाओ, चौकीदार को बुलाओ, ड्राइवर, है ना? डायरेक्ट डायरेक्ट हिट हो रहा है ना भाई।
अच्छा, कुछ बातें तो हम माजी की भी करना चाह रहे हैं। टर्की आप गए थे, तो टर्की में आपका वेलफेयर का कैसा एक्सपीरियंस आज?
हम्म। बहुत अच्छा रहा था।
तो पाकिस्तान जैसे ही।
आफात के साथ हमने काम किया था, बहुत मुनज़्ज़म निज़ाम है उनका, बहुत ज़बरदस्त निज़ाम है, पूरा पूरा देखें ना, हुआ ये कि एक इस शहर में पच्चीस बिल्डिंगें गिरी हैं तो तीन घंटे के सफ़र के बाद अगले शहर में चार बिल्डिंगें गिरी हैं, फिर पाँच घंटे के सफ़र के बाद अगले शहर के अंदर जो है सोलह बिल्डिंगें गिरी हैं, फिर दस घंटे के सफ़र के बाद हम तो गाज़ियांतेप तक गए थे, शाम का बॉर्डर है।
अच्छा। हम्म,
तो भाई बड़ा इनके, इनका हुकूमती निज़ाम, मशीनरी रोडों के ऊपर डंपर, शावल, एक्सीवेटर ऐसे चल रहे थे एक शहर से दूसरे शहर, और हफीज़ अलमान और कमाल, वहाँ बिल्डिंगें गिरी हुई है, वहाँ पर खड़े हुए अचानक एक सीटी की आवाज़ आती है, विसिल, जैसी सीटी बजती है ऐसा लगता है कि जैसे रूह निकल गई सबके जिस्मों से, सन्नाटा, और जिसका पाँव जहाँ है वहीं खड़ा हो गया, सारी मशीनें बंद।
हम्म, अच्छा।
क्या हुआ? मैंने बोला क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? उन्होंने कहा चुप, खड़े रहो, हिलना नहीं। खड़े हो गए। सामने रस्सी बंधी हुई है, उस रस्सी के पीछे आग जलाई हुई है लोगों ने, फैमिलीज ने बैठे हुए हैं, बूढ़ी औरत बैठी हुई है, मेरा शौहर अंदर दबा हुआ है, एक बाप बैठा हुआ है, मेरे पूरे बीवी बच्चे अंदर दबे हुए हैं, एक माँ बैठी हुई है। क्यों ठंडक इतनी ज़्यादा है, घंटों से बैठे हैं, रोना पीटना तो नहीं, लेकिन इंतजार में यूँ बैठे हुए हैं। अब विसिल बजी तो सब खामोश। क्या हुआ जी? अंदर से किसी की आवाज़ आई है इस मलबे में से।
ओ या अल्लाह।
अठारह मंजिला बिल्डिंग है, गिरी हुई है यूं पूरी। अब वो बिल्ली की भी हो सकती है, कुत्ते की हो सकती है, इंसान की, कोई एक आवाज़ आई है, किसी ने सुनी है, किसी अफसर ने नहीं सुनी, किसी सरकारी बंदे ने नहीं सुनी, किसी ने सुनी है।
हाँ। हम्म,
अब सब अपने आलिया लगा लगा के चीख, हल्के से कोई ठक ठक कर रहे हैं, नॉक कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं कहाँ से आई है, ट्रेस कर रहे हैं, ट्रेस कर रहे हैं, दस मिनट तक ट्रेस कर रहे हैं।
हम्म, ट्रेस कर रहे हैं उसको।
आधा किलोमीटर के एरिया में सब चीज़ें बंद कर दी गई हैं।
हम्म,
फिर उसके बाद एक और विसिल बजती है, फिर दोबारा सारे डंपर, शावल, एक्सीवेटर सब रो, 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 शोर मच जाता है। काम शुरू। क्या काम है यार, ये यहाँ पर कोई बिल्डिंग गिरे, चौथे घंटे में तो मशीनें लाते हैं, उसी मलबे को यूं करके उठाते हैं, आधा जिस्म बंदे का नीचे आधा ऊपर, उठाइए जी, सफाई हो रही है जी, क्लीन कर रहे हैं। अबे ढूंढ तो लो, हो सकता है कोई जिंदा हो। तो हमने तो बहुत सीखा वहाँ जाके।
वहाँ यहाँ लियाकताबाद वाला जो इंसिडेंट यहाँ पे हुआ था।
अरे सर बड़े बड़े साने, गुलबहार, ये वो दहशत गर्दी के वाक़यात में, साने अब्बास टाउन, ये बुरी बुरी बिल्डिंग है यार।
हम्म। अच्छा, एक चीज़ जो फेसबुक बुक पे ना अक्सर नज़र आती रहती है कि भाई ये लोग फ़लस्तीन के लिए कुछ नहीं कर रहे, गज़ा के लिए कुछ नहीं कर रहे, तो <laughs>
नहीं जो <laughs> भाई देखो, सबसे पहला कैंप कराची में फ़लस्तीन का किसने लगाया?
हम्म,
सबसे पहला कैंप दो तलवार पे हमने लगाया, दो महीने तक लगा के रखा, वीडियोस लगाई उनकी, सब कुछ किया। देखें फेसबुक की या सोशल मीडिया की पॉलिसी नहीं है, वो उन चीज़ों को उड़ा देता है, उनकी रीच ख़त्म कर देता है।
हम्म,
हमारे पेज की रीच चार महीने बंद रही है, तीन महीने
हम्म। हमारे फेसबुक off the school का पेज भी शेडो बैन में आ गया था फेसबुक का, फ़लस्तीन पे बात करने की वजह से।
हमने, हमारा अच्छा तीन महीने रहा, डाउन रहा। अभी भी जो आखिरी भी जो जहाज़ गया पानी का, एन डी एम ए का, jdc का सामान गया, तस्वीरें लगी पड़ी हैं, देख लो जाके। लेकिन मैं किसी शरारती अनासर के मामलात को नहीं वो कर सकता।
मैं जो काम करना है हम कर रहे हैं, सब कुछ डिटेल मौजूद है, बहुत खुल के कर रहे हैं। कल फ़लस्तीन के मजलूमीन के लिए इतनी बड़ी दुआ कराई है, सबसे मैंने कहा है कि अगर कम से कम इतना तो बोल दो, गज़ा के मजलूम बच्चों हम तुम्हारे साथ हैं, मुंह से तो बोल दो कि क़यामत के दिन बच्चे खड़े होंगे, जब उनके सामने से गुजरोगे तो ये बोल तो सकते हो कि जब तुम पे जुल्म हो रहा था हमारे पास कोई रास्ता नहीं था, ना social media पे एहतजाज कर सकते थे, ना भेजने का कोई पेमेंट भेजने का गेटवे था, कुछ नहीं था, तो कम से कम हमने एहतजाज किया था।
हम्म।
तो हमने तो कल दस मिनट प्रोटेस्ट किया वहाँ भाई, हज़ारों लोगों के साथ मिलकर
तो आपने इसके बावजूद सामान भेजा है, तो वो लोग ये जानना चाह रहे हैं उसकी क्या सिस्टम है, वो पहुंच कैसे रहा है वहाँ पे?
भेज रहे हैं हम तो। भाई देखें, एनडीएमए के थ्रू जा रहा है, रास्ता कोई और दूसरा नहीं है, एनडीएमए के थ्रू जाएगा, एनडीएमए के थ्रू भेज रहे हैं,
अच्छा। और कोई इंडिविजुअली सपोर्ट करना चाहे तो नहीं, वो एनडीएमए कोई अपनी जो चैरिटी दे सकता है वो।
कोई रास्ता, वो कोई रास्ता ही नहीं है। हाँ एनडीएमए, हाँ इंडिया, इंडिया, जी जी बिल्कुल बिल्कुल,
अच्छा, तो मतलब जब आप इतने मशहूर हो गए, जब आपने शुरू किया था ये काम, गालिबन 2010 में शुरू किया था jdc का, तो उस वक्त जहन में था कि इतनी तरक्की करेंगे और इतना शहर में काम करेंगे?
जी जी। नहीं नहीं, ये तरक्की नहीं है, ये तरक्की नहीं है, मैं इसको तरक्की नहीं समझता हूँ, तरक्की वरक्की नहीं है भाई। देखें, मैं हमारे हमारा पहले दिन से हमारे पहले दिन से ये ख्वाहिश है कि हम अपने हाथ से इदारों को ताला लगाएं।
या अपनी इमारतें इतनी बना ली, लोग इतना फैसिलिटेट कर रहे हैं।
मेरी कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं है कि पाँच सौ औरतें मेरे दफ्तर के बाहर खड़ी हों दरख्वास्त लेके। मेरी कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं है कोई मेरे इदारे में आए डायलिसिस करवाने, फ्री में खून के टेस्ट करवाने, अपने बच्चों को पढ़वाने। रियासत की जिम्मेदारी रियासत पूरा करे, और हम तो एन जी ओज़ का काम होता है, जो छोटा मोटा गैप होता है उसको पूरा करे। मेरा कोई ऐसा टारगेट नहीं है कि मेरे दो हज़ार यतीम खाने हों, छत्तीस हज़ार एम्बुलेंसें हों, कोई ऐसा है।
मतलब मैंने सुना आपके कुछ करीबी लोगों से कि आप मस्जिद में भी एक्टिव होते थे कमेटी में, फिर मोहल्ले में एक्टिव होते थे, फिर वो <laughs>
मैं हर जगह देखें, हर जगह मैं आपको हर जगह एक्टिव मिलूंगा जहाँ किसी ज़रूरत होगी किसी काम की। देखें, समाजी कारकुन ये होता है, सोशल वर्कर ये होता है, रोड पे एक पत्थर पड़ा हुआ है, लोग वहाँ से गाड़ी घुमा घुमा के गुजर रहे हैं, लेकिन एक बूढ़ा आदमी वहाँ आता है, अपनी गाड़ी रोकता है, साइड पर उतरता है, और बूढ़ा होता है फिर भी बड़ा सा पत्थर उठा के साइड पर रखता है बगैर किसी उजरत के, क्योंकि वो रज़ाकार है, और बगैर किसी उजरत के पत्थर साइड पर रखता है, वापस चला जाता है। हज़ारों गाड़ियाँ गुजर रही थी, किसी और ने क्यों नहीं किया? तो इसी तरह हम भी रज़ाकार हैं, जहाँ ज़रूरत होती है हम अपना काम करते हैं। आप देखें, तारिक रोड वाली मस्जिद का मसला हुआ था, सब डर रहे थे, कोर्ट मैटर था, सबसे पहली वीडियो रोड पर खड़े हो किसने बनाई? Zafar Abbas. हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम सबके साथ खड़े हैं।
अच्छा, वो भी मेरे ऑन से भी बात हुई थी ना कि कई लोग कहते हैं Zafar भाई एग्जैजरेट कर देते हैं बहुत सारी चीज़ों को, फिर कुछ लोग काम देख के कहते हैं कि नहीं तो एग्जैजरेट नहीं कर रहे, काम ज़्यादा ये बातें कम कर रहे हैं। तो इस तनासुब को आप ऑडियंस के लिए कैसे हल करेंगे? <laughs>
मैंने लोगों का जहन जो है वो खोलना है कि भाई तुम भी समाजी काम कर सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है।
हम्म,
पहले जब हम छोटे थे हम समझते थे ओहो ये कोई ओल्ड एज होम है, इसके करीब से नहीं गुजरना है, ओहो ये पागल खाना है, इसके करीब से नहीं गुजरना है, वो ये यतीम बच्चों का सेंटर है यहाँ से। मैंने इतनी वीडियोस दिखाई लोगों को, लोगों के जहन खुल गए।
हम्म,
अभी लोग अपने बच्चों की सालगिरह करने आ रहे होते हैं ओल्ड एज होम में, उन्हीं बुज़ुर्गों से जिनसे डरते थे कि हाथ टच ना कर देंगे, उन्हीं बुज़ुर्गों के हाथ से प्यार ले रहे हैं, उन बुज़ुर्गों को चूम रहे हैं। मैंने सोच ही चेंज कर दी है।
हम्म।
कभी नहीं देखेंगे मेरा कोई बुजुर्ग बैठ के बोल रहा अल्लाह के वास्ते कोई मुझे उम्रा करा दो और मैं पूरी दुनिया से दो हज़ार टिकट पकड़ लूँ उम्रे के। ना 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 मैं कभी इन बुजुर्गों को मॉर्निंग शोज़ में ले जाके बैठाता हूँ, अंकल सुनाए बच्चे ने कैसे लात मार के घर से निकाला। ना मैं किसी यतीम बच्चे को लेकर बैठता हूँ, ना मैं कभी बॉन्ड बेबी बेचता हूँ, एक करोड़ रुपये डिपॉजिट दे दो बच्चा ले लो, दो करोड़ रुपये ले लो बच्चा ले लो। No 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 no.
सीधा सीधा आपको बच्चों ने घर से निकाल दिया, आपकी ज़िंदगी गुजारें, जाएँ, अच्छी ज़िंदगी गुजारें। हमारे यहाँ डेली यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे आते हैं, कभी आई बी ए, कभी बहरिया, कभी कराची यूनिवर्सिटी, कभी सुफ़ा यूनिवर्सिटी। जो बुज़ुर्ग सो रहा है वो सोता रहेगा, आप इसलिए नहीं उठेगा कि आप आएँ। जो जाग रहे हैं हम उनसे बातचीत करें, आप उनके साथ टाइम स्पेंड करें, आप उनकी खिदमत करें, उनका आराम का टाइम है। नो, आपकी तस्वीरों में ज़्यादा बुज़ुर्ग आ जाएँ इसलिए उठा दूँ, नो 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 नो, कोई ऐसा चक्कर नहीं है।
हम्म।
कोई बुज़ुर्ग आपको लतीफ़ा नहीं सुनाएगा बैठ के, कोई बुज़ुर्ग लतीफ़ा सुनाएगा और बाकी बुज़ुर्ग उस पर हंसेंगे, कोई ऐसा चक्कर नहीं है। नॉर्मल ज़िंदगी जैसे घर वाली ज़िंदगी होती है भाई।
तो आपने सिस्टम्स को इतना स्ट्रॉन्ग कैसे बनाया फिर ये?
हर सिस्टम में हर फील्ड का चैंपियन डाला है ना।
हम्म।
आप जितने डायलिसिस सेंटर हैं पाकिस्तान का, दुनिया का कितना बड़ा नाम है डायलिसिस की दुनिया में, जब भी गुर्दे की दुनिया में जब भी नाम आएगा सबसे बड़ा नाम है डॉक्टर अदीबुल हसन। जब भी ये नाम आए हमें समाजी लोगों को खड़े हो जाना चाहिए, जिसने अरबों रुपए का ट्रांसप्लांट किया और आज भी अरबों खरबों रुपए के छः छः लाख डायलिसिस सालाना फ्री में कर रहा है जो शख्स नहीं है दुनिया में कोई ऐसा शख्स समाजी कामों में, पाकिस्तान में है ऐसा हीरा। बात वही है, लोग हमारे कदर नहीं करते। उसके बाद जो मशहूर तरीन डॉक्टर, उसमें डॉक्टर मुजफ्फर इकबाल नाम आता है, सऊदी अरब, पाकिस्तान, वो हमारे हेड हैं।
हम्म।
JDC तमाम हर सेंटर में एक डॉक्टर है। शेफ़ की बात करें, यासूफ शेफ़ जो हैं पाकिस्तान का इतना बड़ा शेफ़, फाइव स्टार होटलों का, वो हमारा हेड है किचन्स का। इसी तरह से अगर लैब की बात करें, शहरियार, इसी तरह से अगर बात करें ओल्ड एज होम की, इसी तरह से बात करें आईटी की, सर जैगम, जहाँ की भी बात करें, टॉप एंड टॉप लोग हैं, नीचे का कोई आदमी नहीं है।
स्कूल की बात करें तो हैदर अब्बास है वहाँ पे।
हैदर है वहाँ पर, आप देखें, मतलब मैडम भी जो है वो बीकन हाउस की बीस साल की तजुर्बेकार मैडम है, लेवल नीचे कहीं नहीं है।
यानी कि आपने बेस्ट मैन जो है वो सिलेक्ट किया हुआ है हर इदारे को।
हाँ, बेस्ट मैन रखा है, बेस्ट सैलरी देते हैं भाई, गाड़ी देते हैं लेटेस्ट वर्जन भाई। लो दूसरी जगह थे मैडम टीचर दूसरे स्कूल से ऊपर तनख्वाह दो, सेठ का बच्चा नहीं है लेकिन देखिएगा उतनी मोहब्बत से इसको, भले ये सब्जी बेचने वाले का बेटा, मोहब्बत उतनी होनी चाहिए जितना सेठ के बेटे के लिए था।
हम्म। और अकाउंटेबिलिटी पर कैसे इंश्योर करते हैं?
भाई पीसीबी ऑडिट कराते हैं, जनरल ऑडिट तो कराते हैं, पीसीबी ऑडिट भी कराते हैं।
हम्म।
तप्पड़ जाइए किसी एनजीओ के मुंह से सुना है आज तक के फिगर बता रहा हूँ कि ये मशीन इतने करोड़ की, ये इतने अरब की, ये इतने करोड़ का। जब इतनी बड़ी हम बातें करते हैं ना खुले दिल से, हमारा निज़ाम
वही तो मसला, आप इतने नंबर्स बता देते हैं वो कंप्यूट ही नहीं कर पाते लोग।
नहीं सीधा। हम तो तब भाई अगर आप ऐसी बातें करेंगे, इदारे बैठे हुए हैं ना, वो आपको हम जो कह रहे हैं वो सच है भाई, सीधा सीधा निज़ाम है।
<laughs> अच्छा, आखिर में एक याद जो बड़ी ज़रूरी है वो अब्बास टाउन की, कि जहाँ से JDC ने जो आपने काम किया वो आपकी शनाख्त बना, तो वो कैसी यादें हैं, वो उस वक्त के इंसिडेंट क्या हुआ था वो?
हम्म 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 जी जी। देखिए वो इंसिडेंट ये था, एक बहुत बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या हुआ था और वो अब्बास टाउन से पहले था। इकरा और राबिया दो फ्लैट थे और उसमें तमाम ही मसालिक के लोग थे, उसमें तकरीबन एटी परसेंट हमारे आ, मतलब बहुत बड़े पैमाने बहुत बड़े पैमाने तबाही हुई थी, जानी माली नुकसान।
अच्छा।
लेकिन हमने खुल के हमने लोगों की मदद की, उनको नए घरों में शिफ्ट किया, एक एक महीने का किराया एडवांस वो दिया। हमने ऐलान कर दिया हम दोनों बिल्डिंगें बना देंगे, तो हुकूमत कंपटीशन में आई, फिर हुकूमत ने कहा अच्छा हम बनाते हैं, और मतलब हमने जो भी काम किया, हमने बड़े खुल के किया। आप शिकारपुर का सानिया देख लें, आप जोसेफ कॉलोनी 2013 में जब जलाई गई थी, या अभी जो जड़ांवाला वाला वाक़या हुआ, सबसे पहले कौन पहुंचा जाके लोगों के पास? हमने उनके, हम कुछ नहीं कर सकते थे ना, हमने छोटी सी रकम में मदद की लोगों की, लेकिन साथ खड़े हुए।
हम्म।
हमने कहा भाई आपके साथ जुल्म हुआ है।
हम्म।
हम हम खड़े होते हैं इन मामलात में। और
social media का बहुत अच्छा आपने इस्तेमाल किया, तो जो उससे अर्निंग होती है वो भी आप फिर री इन्वेस्ट करते हैं इसमें JDC में?
जो जो social media से जितना भी पैसा आता है, चाहे वो एक लाख डॉलर आए महीने का, चाहे पचास हज़ार डॉलर आए, वो सारा पैसा मैं JDC को देता हूँ, मैं नहीं लेता।
हम्म। और री इन्वेस्ट करते हैं आप। और आपने ये भी बड़ा अच्छा काम किया कि बहुत से लोगों को कंटेंट क्रिएटर बना दिया जिनको कोई नहीं जानता था वो।
भाई आप घर में बैठे हुए थे, आपके पास कंटेंट बनाने की ताकत नहीं थी, मैंने कहा मैं शुतुरमुर्ग खिला रहा हूँ, आप कंटेंट क्रिएटर बन गए।
हाँ। हम्म।
आपने शुतुरमुर्ग हराम है, शुतुरमुर्ग खिलाया, इसको छोड़ेंगे नहीं, जान से मार देंगे, आप कंटेंट क्रिएटर बन गए।
लेकिन लेकिन कुछ बाज़ कंटेंट क्रिएटर फिर आप ही के ख़िलाफ़ हो गए जिनको आपने बनाया।
कोई बात नहीं, हमें कोई बात नहीं, मैं कहता हूँ खुश रहें, कमाएं, पैसा आना चाहिए बस, कमाओ खुश रहो।
बहुत बहुत शुक्रिया Zafar भाई, आपने बहुत जो है वो इनलाइटन किया, हमें बहुत सी बातें सीखी आपसे, और बहुत से सवालात जो है वो मैं बड़ा डर डर के पूछता था क्योंकि आपके इतने सारे फ़ैन हैं, कहीं वो बाद में वो <laughs> हाँ ये बात बता दें कि भाई मैं ऑन का दोस्त हूँ मैं।
आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया, आपका शुक्रिया। नहीं नहीं, वो फ़ैन इनको कुछ नहीं कहना। इनके नहीं नहीं, खुश रहें, thank you, आपका शुक्रिया।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया, और इंशाल्लाह फिर आपसे दरख्वास्त करेंगे किसी और वक्त फिर कभी आपको स्कूल विज़िट कराएं ताकि यहाँ पर हम जो काम कर रहे हैं और आप अब बड़ी बड़ी नवाजिश।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ज़रूर ज़रूर। नहीं तारीफ़ है आपके स्कूल की, बहुत तारीफ़ है भाई।
और आप तमाम हज़रात का शुक्रिया जिन्होंने पॉडकास्ट देखा, और उम्मीद है कि ये जो हमारा चैनल है इस पर कमेंट्स ऐसे ही करेंगे कि तो हमारे स्कूल के बच्चे भी पढ़ सकें। <laughs> बहुत शुक्रिया।